हर शुभ काम की शुरुआत इन्हीं से होती है और आपके सिलेक्शन की तैयारी की शुरुआत के लिए 19 से 21 सितंबर सुपर कोचिंग लेकर आया है बप्पा मोरिया सेल, तैयारी का श्री गणेश, जहां आपको मिलेगा up to 90% off on all super coaching. तो अगर आप इन एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो अभी जाइए और इस ऑफर का लाभ उठाइए।
Hello everyone and welcome to Testbook super coaching. और टेस्टबुक सुपर कोचिंग के ugc net के प्लेटफॉर्म पे आपका सभी का स्वागत है। तो आज हम करेंगे 100 क्वेश्चंस। UGC net 10 अक्टूबर को जो पेपर हुआ था, कंबाइंड पेपर हुआ था 2021 दिसंबर का, जून का 2022 का कंबाइंड पेपर हुआ था अक्टूबर का, कोविड का टाइम पीरियड था वो, याद है ना सबको कोविड का टाइम पीरियड? तो वो टाइम पीरियड था। <laughs> वहाँ थोड़ी चीज़ें ऐसी मेस्ड अप हो रही थी, तो उसी साइकिल को ही कंटिन्यू करते हैं। 2022 का 10 अक्टूबर का शिफ्ट 2 का क्वेश्चन पेपर पूरा सॉल्व करते हैं। तो Sagarika, Swati, Priyanka, Deepali, Anurag, Ankita, Sapna, Princy, Padmini, Vijay, good evening everyone, good afternoon everyone. जल्दी जल्दी सेशन को ज्वाइन कर लो, शुरुआत करते हैं फिर शिफ्ट 2 के क्वेश्चन पेपर की। ओके, पूरा पेपर एक ही शिफ्ट के अंदर, एक ही क्लास के अंदर हम खत्म कर देंगे। तो let's start. सबसे पहली जो चीज है जो आपको जाननी जरूरी है वो है क्रैश कोर्स के बारे में। क्रैश कोर्स ऑलरेडी शुरू हो चुका है, जिसको भी क्रैश कोर्स लेना है प्लीज बता दीजिएगा, टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए, यहाँ से बता दीजिए। क्रैश कोर्स के अंदर हम थ्योरी सेशंस कर रहे हैं और उसके साथ हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी सॉल्व कर रहे हैं। हमारा टारगेट ये है कि 2008 से लेकर 2023 तक के previous year question crash course के अंदर सॉल्व कर देंगे। ठीक है, स्टडी नोट्स है, बिल्कुल एग्जाम ओरिएंटेड है, नाम का क्रैश कोर्स है, वैसे क्रैश कोर्स है नहीं वो, सब कुछ ही डिटेल में पढ़ाया जा रहा है। ओके, सो टेलीग्राम चैनल ये है, इससे जुड़ जाइए। Ashwani sir टेक्स्ट बुक, ये आपका टेलीग्राम चैनल है, यहीं पे सेशन की इंफॉर्मेशन मिलती है। ठीक है, और let's start. ये हमारा अपना टेलीग्राम चैनल है UGC NET history by Ashwani, यहीं पे हम पीडीएफ नोट्स वगैरह, क्विज वगैरह सब कुछ करते हैं, इससे भी जुड़ जाइएगा। UGC NET history by Ashwani, almost 600 subscribers यहाँ पे हो चुके हैं, तो इससे भी आप जुड़ जाइएगा, पेपर वगैरह यहीं पे हम शेयर करते हैं। तो let's start. हमने कल एक होमवर्क क्वेश्चन किया था, होमवर्क क्वेश्चन का काफी स्टूडेंट्स ने आंसर भी दिया था। ये आपका होमवर्क क्वेश्चन था और इसका आंसर है ए, जो कि नमिता ने बिल्कुल ठीक दिया है, एमआर राजपूत ने बिल्कुल ठीक दिया, मंतशा राजपूत I think, अमन तांग ने बिल्कुल ठीक दिया है एंड अनुराग देवरे ने बिल्कुल ठीक दिया है। सो let's start. पहला क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है, जल्दी सॉल्व करो, जल्दी सॉल्व करो। पहला क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है, पेन किधर है, एक मिनट रुको।
I hope आवाज वगैरह सब आपको सब आ रही है ना, आवाज वगैरह सब आ रही है। Neminath the 24th Tirthankar was associated with Balram, Rama, Krishna and Vishnu. तो correct answer is Krishna is the correct answer. Neminath जो थे 21st थे तीर्थंकर थे, वो किससे जुड़े हुए थे? वो किससे जुड़े हुए थे? कृष्णा से जुड़े हुए थे। ये आपके 24 तीर्थंकर से, इस लिस्ट को जान लीजिएगा, ठीक है। सो लॉर्ड ऋषभ हो गए, उनका सिंबल क्या था? ऑक्स। अजीतनाथ का सिंपल एलिफेंट था। Then Shyamnath का हॉर्स था, अभिनंदननाथ का मंकी था, सुमतनाथ का गोज था। ये सारे आपके तीर्थंकर दिए हुए। आवाज आ रही है ना? ऑल क्लियर ना? सब कुछ क्लियर है। चलो बाकी के तीर्थंकर आप देख लीजिए, 24 के 24 यहाँ पे दिए हुए, आपको सिंबल्स दिए हुए। प्लीज इसका स्क्रीनशॉट लेके लिख लो और रख लो और उसको याद कर लेना, इसके ऊपर क्वेश्चन आपका पूछा जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम मूव ऑन करते हैं। सेकंड क्वेश्चन जो है, which one of the following Sanskrit dramas give details of Chandragupta Maurya? निम्नलिखित में से किस संस्कृत ग्रंथ ने, संस्कृत नाटक ने चंद्रगुप्त मौर्य का विवरण दिया हुआ है? तो मृच्छकटिकम, then Mudrarakshasa, Uttaram Charitam, then Malata Madhava. Correct answer बताओ इसका, जल्दी जल्दी करते हैं, 100 के 100 क्वेश्चन जल्दी जल्दी कंप्लीट करते हैं जिससे कि आपकी जल्दी तैयारी हो जाए। तो करेक्ट आंसर क्या है इसका? करेक्ट आंसर संस्कृत ड्रामा जो चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में इंफॉर्मेशन देता है तो वो है मुद्रा रक्षम। ये किसके द्वारा लिखा गया था? ये लिखा गया था विशाखदत्त के द्वारा। और जो बाकी का जो है मृच्छकटिका, ये किसके द्वारा लिखा गया? शूद्रा का। एंड उत्तरामचरिता किसके द्वारा लिखा गया? भागवती के द्वारा। एंड तीसरा चौथा मलत माधवा, ये किसके द्वारा लिखा गया? भागवती के द्वारा, ठीक है। सो करेक्ट आंसर यहाँ पे आपका है मुद्राक्ष विशाखदत्त। बाकी ये तीन मैंने आपको दे दिए, इसको भी नोट डाउन कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Which Indian king expanded the Hindu empire in Swarnadweep? कौन सा हिंदुस्तानी राजा था, भारतीय राजा था जिसने स्वर्णद्वीप में हिंदू साम्राज्य का विस्तार किया था? राजेंद्र वन, राजराजा, दांतिदुर्ग या मयूर समान। इन्होंने तो बहुत विस्तार किया था, श्रीलंका भी पहुंचे हुए थे, स्वर्णद्वीप भी पहुंचे हुए थे, स्वर्णद्वीप बे ऑफ बंगाल, ओके वो वाला पार्ट। तो कौन से राजा है? करेक्ट आंसर है राजेंद्र वन, ये है करेक्ट आंसर। तो देख लीजिए इनके बारे में, राजेंद्र चोला ये एम्परर थे चोला डायनेस्टी के मिडिवल इंडिया के टाइम पीरियड पे।
ठीक है, राजेंद्र चोला, चोला डायनेस्टी के रूलर थे मिडिवल टाइम पीरियड में, बेटे थे राजा राजा चोला के बेटे थे, और ये राजा बने थे 1014 CE के अंदर। 1014 CE के अंदर ये टाइम पीरियड, इस टाइम पीरियड पे राजा बने थे, और इन्हीं के टाइम पीरियड पे जो चोला एम्पायर था वो एक्सपैंड किया था, गंगा नदी तक पहुंचा हुआ था। उन्होंने विस्तार जो किया हुआ था बिल्कुल आप बर्मा तक देखिए, अंडमान निकोबार तक, लक्षद्वीप, मालदीव्स, उन्होंने श्री विजय जो किंगडम था उसको भी कॉन्कर किया हुआ था, पेगु आइलैंड तक पहुंचे हुए थे, और इन्होंने ही महिपाल राजा को भी हराया था जो पाला राजा थे। ये भी आपके एग्जामिनेशन के अंदर आया हुआ है। तो ये हो गया राजा राजेंद्र चोला के बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन जो आपको एग्जामिनेशन के अंदर काम आएगी। In Mathura art, the sculpture which include the kinship triads depicts whom? तो मथुरा काल में सुगता तिकर में समावेश वाली मूर्तियों ने मिलकर मुझसे किन चित्रित करती है? एक ट्रायड है, तीन मूर्ति है, मतलब वो मथुरा आर्ट के अंदर चित्रित किया हुआ है। तो कौन है वो तीन? शिव, पार्वती, गणेश, वासुदेव कृष्ण बलदेव, वासुदेव कृष्ण बलदेव या एकामाशा, वासु विष्णु लक्ष्मी गरुड़, ब्रह्मा विष्णु महेश। तो किसको चित्रित किया हुआ है? किसको चित्रित किया हुआ है? Yes, correct answer is Vasudev Krishna Baldev and Ekamesh. Next question की तरफ चलते हैं। जो प्ले है देवी चंद्रगुप्ता विशाखदत्त के द्वारा जो लिखा गया है वो was found in manuscript of Bhoja's Shringara Prakasha and some part of his play was found in manuscript of which writer. तो कुछ पार्ट यहाँ पे मिला हुआ है, कुछ पार्ट कहीं और मिला हुआ है, वो आपको बताना है। दूसरा पार्ट, तो विशाखा दत्त जो कि जिसने लिखा हुआ है देवी चंद्रगुप्ता, उनका जो प्ले है कहीं पे उसके एविडेंस मिले हुए हैं, ठीक है, ओके। एक तो एविडेंस उन्होंने दे दिया है कि भोजा की श्रृंगार प्रकाशा के अंदर मिला हुआ है, दूसरा एविडेंस आपको बताना है वो कहां पे मिला हुआ है। तो देखो यहां से एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन आपको क्या मिल रही है, आपको ये भी पता चल रहा है कि देवी चंद्रगुप्ता विशाखदत्त ने लिखा हुआ है, दूसरा कि भोजा ने श्रृंगार प्रकाशा लिखा हुआ है, ठीक है, तीसरा जो इसके अंदर अभी बताएंगे आपको। तो करेक्ट आंसर क्या है? करेक्ट आंसर is Gunachandra's Natya Darpan इसके अंदर मिला हुआ है। तो एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देखो कितनी मिली हुई है जो आपको एग्जामिनेशन के अंदर मदद करेगी। जो UGC NET का एग्जामिनर होता है वो क्वेश्चन कैसे पूछता है प्रीवियस ईयर से, वो इसके ऊपर क्वेश्चन पूछ देगा। बिलान ने क्या लिखा हुआ है, विक्रम कंदेव चरित्र में लिखा हुआ है, then Amar Singh ने क्या लिखा हुआ, अमर कोशा लिखा हुआ है, then Gunachandra ने क्या लिखा हुआ है, नृत्य दर्पण लिखा हुआ है, और चौथा कालिदास ने अभ्यंगा नक्शा कुंतलम लिखा हुआ है। तो ये किसी भी चीज पर क्वेश्चन पूछा जाता है। इस क्वेश्चन से देखो आपको कितनी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन मिली है, 1 2 3 4 5 6, 6 एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन मिली है एक क्वेश्चन से, ठीक है। सो नृत्य दर्पण क्या है? नृत्य दर्पण है रामचंद्र का, ये इससे रामचंद्र भी जुड़े हुए हैं और गुणाचंद्र भी जुड़े हुए हैं, तो रामचंद्र भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है Hastya Ayurveda which deals with diagnosis and treatment of major disease of elephant was written by. तो हस्त्य आयुर्वेदा किसके द्वारा लिखा गया है? हस्त्य आयुर्वेदा वाघभट्ट के द्वारा, कश्यप के द्वारा, पलकप के द्वारा या सुश्रुता के द्वारा, किसके द्वारा लिखा गया है?
हत्स्य आयुर्वेदा, जो एलिफेंट की डिसीज के बारे में हमें इंफॉर्मेशन देता है। तो हत्स्य देवा किसके द्वारा लिखा गया है? आयुर्वेदा के बारे में है, लेकिन किसके द्वारा लिखा गया आपको ये बताना है। The correct answer is it is Palakapya, इन्होंने ये लिखा हुआ है, तो ये इसको नोट डाउन कर लीजिए। अब एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन की तरफ चलते हैं। एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन यानी कि वाघा भट्ट के बारे में जान लेते हैं। वाघा भट्ट जो थे उन्होंने दो काम लिखे हुए हैं, एक है अष्टांग संग्रह और दूसरे अष्टांग हृदय। ये इन्होंने भी आयुर्वेद के बारे में लिखा हुआ है। वाघा भट्ट ने दो काम लिखे हुए, दोनों के दोनों काम आपको वाघा भट्ट के याद रखने हैं। Then दूसरा काम जो कश्यप जो है कश्यप संहिता, वो किसके वो एक और नाम से जाना जाता है, वो किस नाम से जाना जाता है? वृद्धा जीविका तंत्र के नाम से भी जाना जाता है। और ये किसने लिखा था? कश्यप, जो सेज थे कश्यप एंशिएंट इंडिया के, उन्होंने लिखा हुआ था, और ये भी आयुर्वेद के ऊपर है। तो दो एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन हो गई। तीसरी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है जो आपका इस बार भी एग्जामिनेशन के अंदर आया था, ये 2023 में आया था। कौन से पेपर हम डिस्कस कर रहे हैं? हम डिस्कस कर रहे हैं 2022 का, ठीक है, सॉरी 2022 का जो अक्टूबर में पेपर हुआ था वो डिस्कस कर रहे हैं, और ये आपका 2023 में आया था। सुश्रुता जो जिन्होंने लिखा हुआ सुश्रुत संहिता, वो किस चीज के ऊपर है? वो भी आयुर्वेदा के ऊपर ही है। तो सुश्रुता ने क्या लिखा हुआ है? सुश्रुत संहिता लिखा हुआ है। तो ये आपकी तीन एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन आपको मिल गई। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित में से किसके अनुसार बहुधा बौद्धिसत्व के पाषाण में स्त्री, विशेषकर स्त्री परिचक्रिया का में प्रतिमावली की प्रतिनिधिता तांत्रिक अथवा वज्रयान प्रभाव का प्रतिबंधन हो सकता है? Who suggests that the prominence of female imagery, especially the female attendants who frequently flank the Bodhisattva, may reflect tantric or Vajrayana influence? तो किसने किया हुआ है? हाँ जी बताओ जल्दी, करेक्ट आंसर क्या है? Correct answer is it is, ये इतिहासकार है हटिंगटन, इन्होंने ही इसके बारे में लिखा हुआ है। इन्होंने ही मतलब इस तरीके से इंफॉर्मेशन हमें दी हुई है। Prominence of female imagery, female attendants जो बोधिसत्व तो फ्लैंक किए थे, और तांत्रिक वज्रयानिज्म इन्फ्लुएंस भी इन्होंने बताया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो साइड बेस्ड क्वेश्चन है, हड़प्पन साइड बेस्ड क्वेश्चन। आज ही हमने हड़प्पन साइड बेस्ड कुछ क्वेश्चन किए, लेकिन नियोलिथिक, पैलियोलिथिक, मेसोलिथिक किया हुआ है। In which of the following site the overlap between late Harappan and OCP pottery phase can be traced? Late Harappan उसके बाद OCP, तो कौन सी साइट के अंदर वो ट्रेस किया गया है? ये सारी साइट जो है ये OCP sites है, ये सारी की सारी साइट्स OCP sites है, लेकिन इसमें आपको ये बताना है कि लेट हड़प्पन और OCP दोनों जगह मिला हुआ है, तो कौन से साइट के अंदर मिला हुआ है ओवरलैप? तो कौन सी साइट है? बारगोन एंड अंबिखेरा, ये दो साइट है। तो पूरी की पूरी OCP sites आप देख लेते हैं, तो ये सारी की सारी OCP sites है।
Ahichchhatra, Baharbadad, Bargon, Basiuli, Fatehgarh, Hastinapur, Holas, Jhinjhana, Katpan, Kaushambi, Mitanni, Red Fort and Sinauli. ये सारी की सारी ओसीपी साइट्स हैं, ठीक है। अब इनके बारे में आपको कैसे पता चलेगा? ओसीपी साइट्स के बारे में आप सोच रहे होगे सर ये कैसे क्वेश्चन पूछा हुआ है। देखो क्वेश्चन कुछ नहीं पूछा एग्जामिनर ने, एग्जामिनर ने बहुत सिंपल क्वेश्चन पूछा। वो गया, उसने गूगल के ऊपर टाइप किया ओसीपी साइट्स, जो उसको ओसीपी साइट्स यहाँ पे दिखी, ये मोस्टली यूपी के अंदर है ओसीपी साइट्स, अचिनत्रा, जिंजरा, then Bargan, Amit, ये सारी यूपी के अंदर है। वो गूगल के ऊपर गया, उसने गूगल के ऊपर ओसीपी टाइप किया, ओसीपी टाइप किया और जो भी कुछ ओसीपी के ऊपर निकल के आया उसने क्वेश्चन के अंदर डाल दिया। तो इतना ईजी वे में एग्जामिनर ने क्वेश्चन दिया था। When did Alexander Cunningham find Harappan seal? तो हड़प्पन सील अलेक्जेंडर कनिंघम को कब मिली थी? 1831 में, 53 में, 44 में, 63 में। कब मिली थी हड़प्पन सील अलेक्जेंडर कनिंघम को? तो ये मिली थी, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया से भी जुड़े हुए हैं। ये कब मिली हुई थी? ये मिली थी आपको 1853 के अंदर। So B is the correct answer. Karamba a dish during the Rigvedic period was made of. Karamba एक तरह की खिचड़ी थी। अब इस खिचड़ी के अंदर क्या क्या इस्तेमाल किया गया ये पूछा गया है। तो ग्रेन, बार्ली, इसमें ऑल ऑफ the above, क्या क्या इस्तेमाल किया गया इसके अंदर? करम्बला एक तरह की खिचड़ी थी, तो इसके अंदर क्या क्या इस्तेमाल किया गया है, क्या क्या इस्तेमाल किया गया है, वो सारे की सारी चीजें इस्तेमाल की गई हैं। ओके, तो ऑल ऑफ the above. तो करम्बा क्या है? एक तरह की खिचड़ी है। करम्बा क्या है? एक तरह की खिचड़ी है, बहुत ही कॉमन खिचड़ी है। इसके अंदर बार्ले, फ्लोर एंड कर्ड भी होता है, ठीक है। तो इसके अंदर जौ, आटा और दही का भी उपयोग किया जाता था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इन भाषा ड्रामा द्रांद चरिदत्ता the term यवनिका, यवनिका क्या मतलब है? यवनिका क्या मतलब है आपको ये बताना है, यवनिका क्या मतलब है। तो भास के नाटक दरिद्र चरिदत्तम में यवनिका पद निम्नलिखित में से किसकी ओर संकेत देता है? कुमारी युवती, पर्दे, जूते, स्वादिष्ट व्यंजन। तो यवनिका का क्या मतलब है ये आपको बताना है। हाँ जी बताओ जल्दी। Correct answer is it is the curtains, पर्दे। B is the correct answer. तो भाषा ड्रामा दंड चरिदत्ता, इसमें यवनिका क्या मतलब है? पर्दे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Daojali Hading a Neolithic site is located in which area? नवपाषाण स्थल दाउजली हेडिंग किस क्षेत्र में स्थित है? नॉर्थ आशर, मिशमी, अभोर, मिजो। और ये कहाँ पे है? ये आसाम के अंदर है ये वाली हिल्स। तो करेक्ट आंसर इसे क्या है? Correct answer is northern Cachar hills. A painted pot from which site of Harappan civilization depicts a tree holding a fish and a fox-like animal below, reflecting the story of the clever fox narrated in the Panchatantra. तो हड़प्पा सभ्यता में निम्नलिखित में से किस स्थल के चित्रित भांड में एक वृक्ष पर मछली और नीचे लोमड़ी जैसे पशु को चित्रित किया गया है, जो पंचतंत्र में वर्णित चतुर लोमड़ी कथा को प्रतिबिंबित करता है? तो वो क्या है, कौन से साइट के अंदर मिला हुआ है? धोलावीरा, देसावली, राखीगढ़, लोथल।
कहां पे मिला हुआ है? यस, लोथल गुजरात के अंदर मिला हुआ है। Correct answer is Lothal. In Aihole inscription the writer Ravi Kirti compared himself with. Aihole शिलालेख में लेखक रवि कीर्ति निम्नलिखित में से किसके साथ स्वयं की तुलना करता है? किसके साथ करता है? कालिदास भाषा, कालिदास एंड अमर सिंह, शूद्रक एंड भाषा या शूद्रक एंड हरिसेन? जल्दी बताओ करेक्ट आंसर इसका। Correct answer is it is Kalidas and Bhasha. Kalidas and Bhasha से ही कंपेयर किया उन्होंने अपने आप को। Question, my friend Umar qualified JKPSC, बहुत बढ़िया, चलो बहुत बढ़िया, असिस्टेंट प्रोफेसर बन गए, क्वालिफाई कर लिया। तो ऐहोल इंस्क्रिप्शन के बारे में पढ़ लेते हैं। ऐहोल इंस्क्रिप्शन जो कि कर्नाटका के अंदर है, ये डेट इसकी याद रख लेना, 634 से 635 तक इसकी डेट है। और ये कंपोज किसके द्वारा की गई थी? जो जैन पोएट थे रवि कीर्ति, उनके द्वारा कंपोज की गई थी, जो पुलकेशिन राजा है उनके लिए, ठीक है, उनके लिए कंपोज की गई थी, जो बालुक्य चालुक्य हिस्ट्री से बिलोंग करता है। ये आपको एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन याद रखनी है, तो ये एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आपको याद रखनी है जो कि नेक्स्ट एग्जामिनेशन के लिए आपको इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 15th question की तरफ चलते हैं। 15th question, which of the following saint was follower of the Vaishnava tradition? तो निम्नलिखित में से कौन से संत वैष्णव परंपरा के अनुयायी है? अनुयायी कौन है? ठीक है, सो देवर दासिमियो, नमलवार, अप्पार, अल्लामा प्रभु। बताओ जल्दी, बताओ जल्दी। Correct answer is Nammalvar. अब इनके बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन पढ़ लेते हैं। नमलवार हो गए, नमलवार हो गए आपके वैष्णव ट्रेडिशन से बिलोंग करते हैं। देवारा दसमिया ये कौन से ट्रेडिशन से बिलोंग करते हैं? ये बिलोंग करते हैं, पहले तो ये 11वीं शताब्दी से बिलोंग करते हुए सेवा सेंट थे, सेवा सेंट थे। Then उसके बाद नमलवार 8वीं शताब्दी से बिलोंग करते, तमिलनाडु से बिलोंग करते, पहले वाले कर्नाटका से बिलोंग करते। तीसरे अप्पार, ये भी सेवा सेंट है और ये 570 से 650 के बीच में बिलोंग करते हैं। और चौथे आपके अल्लामा प्रभु, ये भी कन्नड़ है लेकिन ये 12वीं शताब्दी से बिलोंग करते हैं और ये सेवा सेंट थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, 15th question, 16th, Guru Hargobind founded Miri and Piri. निम्नलिखित में से किस उद्देश्य से गुरु हरगोबिंद ने मीरी और पीरी की स्थापना की थी? मुगल आधिपत्य को चुनौती देनी थी। Then दूसरा, बढ़ते हुए भूमि कर का विरोध कर रहे कृषकों की सहायता के लिए। तीसरा, सिख गुरु में सांसारिक एवं आध्यात्मिक दोनों प्रतिमानों को शामिल करने के लिए। चौथा, अपने अनुयायी के माध्यम से बढ़ते हुए अंधविश्वास को कम करने के लिए। तो correct answer is it is Miri and Piri. Okay, तो इनके बारे में भी पढ़ लेते हैं। गुरु हरगोबिंद ने ही मिलिटराइज किया था सिख सेक्ट को, ठीक है। सो छठे गुरु थे गुरु हरगोबिंद, और किसके बाद आए थे? गुरु अर्जन के बाद आए थे, जिनको जहांगीर के द्वारा एग्जीक्यूट किया गया था, तो उनके बाद आए थे, उन्हीं से जोड़ा जाता है मीरी और पीरी, यानी कि सांसारिक और आध्यात्मिक दोनों ही प्रतिमान शामिल थे मीरी पीरी के अंदर, तो मीरी पीरी इन्हीं से जोड़ा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
How many village functionaries were linked to the Iyengar grants under the Vijayanagar Empire? Vijayanagar साम्राज्य के अंतर्गत कितने ग्राम प्राधिकारी अयंगर अनुदान से संबंधित थे? तो 12, 10, 11, 13। तो नयनकारा सिस्टम भी विजयनगर का सिस्टम है, अयंगर भी विजयनगर का सिस्टम है। नयनकारा सिस्टम एक तरीके से इक्ता जैसा था, लेकिन इक्ता की तरह केंद्रीकृत नहीं था, विकेंद्रीकृत था, डिसेंट्रलाइज था। ओके, और ये लोग पावरफुल हुआ करते थे। अब यहाँ पे पूछा गया अयंगर सिस्टम के अंदर एक तरीके की सर्विस थी जो परफॉर्म की जा रही थी। कितने तरीके की सर्विस थी? 12 तरीके की। और इनको जमीन भी दी जाती थी, कैश भी दिया जाता था, काइंड भी दिया जाता था। तो इस तरीके की सर्विस परफॉर्म करते थे। तो अयंगर सिस्टम 12 तरीके के फंक्शनरीज थे गाँव के अंदर। ओके, नायनकारा सिस्टम से बिल्कुल अलग है। Next question, who among the following first refer to the Chaudharis as the headman of non Muslim revenues? निम्नलिखित में से किसने गैर मुस्लिम राजस्व प्रदाताओं के मुखिया के रूप में चौधरी का प्रयोग सर्वप्रथम किया? सबसे पहली बार किसने बोला था? इब्ने बतूता ने, फरिश्ता ने, मारू ने, शमशुद्दीन आफीफ ने। तो किसने सबसे पहली बार बोला हुआ है? भाई मेरे भाई अनुज जैसी है क्या? <laughs> चलो बहुत बढ़िया। Correct answer is Ibn Battuta. Ibn Battuta is the correct answer. तो इन्होंने इसके साथ ही एसोसिएट किया जाता है। इब्ने बतूता जो मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पीरियड पे आए थे, 8 साल रहे थे। पांचवा वेदा इन तमिल किसको कहा जाता है? पांचवा वेदा तमिल संग्रह के अंदर किसको कहा जाता है? तो तिरुतुंदरी तिरुवंदली, then तिरुतुंदरी तुलगर, तिरुवसंगई पगा, then तिरुतुंदर पुरम्मा। किसको बोला जाता है पांचवा वेदा? हाँ जी जल्दी बताओ। तो correct answer it is Tiruthondar Tirupuram. तो इसको बोला जाता है पांचवा वेदा तमिल के अंदर। बाकी के बारे में हम पढ़ लेते हैं, बाकी क्या क्या है। तो शिकलार ने, उन्होंने तिरुतुंदरपुरम लिखा हुआ है, जिसको पेरपुरम भी जाना के नाम से भी जाना जाता है। उन्होंने कब लिखा था? कोलोतुंगा 2 के टाइम पीरियड पे उन्होंने लिखा हुआ था। Then दूसरी चीज देख लेते हैं, नंबी नंदार नंबी ने क्या लिखा हुआ है? तिरुतुंदर तिरुवंदई लिखा हुआ है। तीसरा चीज तिरुवक्कई तिरुमने लिखी हुई है तिरुमरई, ये वाला लिखा हुआ है, तिरुमने लिखा हुआ है। चौथा तो मैंने आपको यहीं पे बता दिया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Dadni system became prevalent in medieval India because, मध्यकालीन भारत में ददनी प्रथा प्रचलित हुई थी। क्यों प्रचलित हुई थी? क्योंकि उससे व्यापार बढ़ रहा था, क्योंकि यूरोपियन कंपनीज जो थी वो जो कारीगर होते थे उसके ऊपर कम डिपेंडेंट रहती थी। तीसरा, मुगल इकोनॉमी के अंदर क्राइसिस आ रहा था क्योंकि औरंगजेब के साथ औरंगजेब की लड़ाई चल रही थी। चौथा, रॉ मटेरियल की शॉर्टेज हो गई थी फेमीन के टाइम पीरियड पे। तो ददनी प्रथा प्रचलित थी मुगल टाइम पीरियड पे, क्यों थी? 100 क्वेश्चन है अन्नू, पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर डिस्कस कर रहे हैं। तो क्वेश्चन पेपर के अंदर कितने क्वेश्चन होते हैं? 100 होते हैं ना, तो 100 क्वेश्चन हो गए।
पूरे के पूरे 100 क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो ददनी प्रथा, ददन का मतलब क्या होता है? एडवांस। तो एडवांस पे करना, आपको एडवांस में पे कर रहा हूँ तो मैं एडवांस पे कर रहा हूँ तो आपको क्या करना पड़ेगा, अपने जो गांव के अंदर जो आपका सामान है वो मुझे ला के देना पड़ेगा, फिर मैं उन सामान को बाहर लेके जाऊंगा, बाहर बेचूंगा। फिर ददनी सिस्टम से होगा क्या, व्यापार बढ़ेगा, व्यापार बढ़ेगा। तो A is the correct answer. Next question, to address which problem the Karori experiment was undertaken by Akbar? Akbar द्वारा किस समस्या के संबंध में कारोरी प्रयोग अपनाया गया था? Corruption among zamindar, less revenue payment by the peasant, increase the assessment, address the gap between jama and hasil. तो दहसाला सिस्टम 1579 के अंदर आता है। दहसाला सिस्टम से पहले बहुत सारे बदलाव किए गए। तोदरमल को बोला गया था कि आपको कुछ बदलाव करने हैं, तोदरमल ने ही आगे कारोरी एक्सपेरिमेंट किया जिसको फेलियर कंसिडर किया जाता था, क्योंकि कारोरी जो ऑफिशियल थे उन्होंने करप्शन करना शुरू कर दिया था। ओके, सो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? क्यों किया था कारोरी एक्सपेरिमेंट अकबर के द्वारा? क्योंकि गैप ज्यादा हो रहा था जमा और हासिल के बीच में। जमा जितना आप एक्सपेक्ट कर रहे हो, जमा जितना आप एक्सपेक्ट कर रहे हो, हासिल कितना आपके पास आ रहा है, तो उसके बीच में गैप हो रहा था ना। यानी कि जितने मार्क्स आप एक्सपेक्ट कर रहे हो, मान लो जमा क्या है, कितने मार्क्स आप एक्सपेक्ट कर रहे हो, आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि मेरे ugc net examination के अंदर हिस्ट्री में 70 क्वेश्चन ठीक हो जाए, लेकिन हो कितने रहे हैं, 20, 30, 40, तो जो गैप है वो क्या है, वो कम हो रहा है ना, उसमें दिक्कत हो रही है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या है, जमा एंड हासिल के बीच में गैप, ठीक है। उसके बाद ही आपका 1579 के अंदर दहसाला सिस्टम आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। According to KV Krishna Iyer, the fair of Mamankam ended with the conquest of Kozhikode by which power? ये जो मेला लगता था कोझिकोडा के अंदर, कोझिकोडा के अंदर जो मेला लगता था वो खत्म हुआ था इनके आने के बाद। और वो कौन थे? वो थे हैदर अली, ठीक है, हैदर अली थे। ओके, हैदर अली पहुंचते हैं 1766 के अंदर और वो कॉन्कर कर देते हैं। तो करेक्ट आंसर क्या है? सल्तनत ऑफ मैसूर के द्वारा, हैदर अली के द्वारा, ठीक है, 1766 के अंदर कंप्लीट किया गया था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ एक बार देख लो केवी कृष्ण के बारे में। तो केवी कृष्ण बोलते हैं कि ये मम्मीक्रम का फेयर, जो फेयर था वो कब शुरू हुआ था? 1755 के अंदर शुरू हुआ था। और कब खत्म कब हुआ था? जो सुल्तान थे मैसूर के, उनके द्वारा ही खत्म किया गया था 1766 के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन 23rd question की तरफ चलते हैं। Who among the following root the destruction of Kashmir under Sikandar? तो सिकंदर के शासन के अंतर्गत निम्नलिखित में से किसने कश्मीर के विध्वंस का शोक जताया है? तो सुक्का पंडित, श्रीवारा, जोन राजा, प्रजाभट्टा। किसने शोक जताया है? ठीक है, तो तीन राजतरंगिणी हो गई, एक कालाहाना की हो गई, एक जोना राजा की हो गई, एक श्रीवारा की हो गई। जो बीच वाली राजतरंगिणी है वो किसके द्वारा लिखी गई थी? जोना राजा के द्वारा लिखी गई थी, और उसमें ही जैनुल आबदीन के बारे में और सिकंदर के बारे में इंफॉर्मेशन दी हुई है। तो करेक्ट आंसर आपका जोना राजा हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पुष्टि मार्ग किसने दिया हुआ है? पुष्टि मार्ग, बहुत सिंपल क्वेश्चन। पुष्टि मार्ग निम्नलिखित में किसने पुष्टि मार्ग का सिद्धांत प्रस्तुत किया है? चैतन्य, रामानुज, वल्लभा, रामानंद। किसने किया हुआ है पुष्टि मार्ग का सिद्धांत? तो ये किया है, correct answer is Vallabha. Vallabhacharya ने पुष्टि मार्ग की थ्योरी दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कौन से मुगल पेंटर हैं जिन्होंने शाह ऑफ पर्शिया का पोर्ट्रेट ड्रॉ किया था?
कि मेरे सपने में एक राजा आ गया, उसका पोर्ट्रेट ड्रॉ करो, तो ड्रॉ करो, किसने कराया था ये, ठीक है, किसने कराया था और किसको कहा था करने के लिए? करेक्ट आंसर बिशनदास मंसूर मनोहर बसवन। मेरे सपने में आ गया है, ड्रॉ करो, करना पड़ेगा, बादशाह हुकूमत ने बोला हुआ है करना पड़ेगा। तो किसके द्वारा कराया गया था, किसके द्वारा कराया गया था? ये कराया गया था जहांगीर के द्वारा। उन्होंने बिशनदास को बोला और बिशनदास ने ड्रॉ करके दिया, ठीक है। बिशनदास, मंसूर कहाँ पे था? मंसूर भी जहांगीर कोर्ट के अंदर था। मनोहर, जहांगीर, बसवन, अकबर, ठीक है, मनोहर एंड बसवर अकबर, ठीक है। सो बिशन एंड मंसूर अकबरी कोर्ट के अंदर रहा, जहांगीरी कोर्ट के अंदर थे। Who was elected as the president of Justice Party in 1937? 1937 में जस्टिस पार्टी के प्रेसिडेंट कौन बने थे, अध्यक्ष कौन बने थे? TM Nair, Ramaswamy Naicker, P Thyagaraya, Shri Narayan Guru, कौन बने थे? हाँ जी जल्दी बताओ, करेक्ट आंसर क्या है इसका? Correct answer is it is Ramaswamy Naicker. 1937 के अंदर ये बने थे। और जस्टिस पार्टी कब स्थापित की गई थी ये पढ़ लीजिए। जस्टिस पार्टी स्थापित की गई थी 1916 के अंदर विक्टोरिया पब्लिक हॉल में मद्रास में। किसके द्वारा स्थापित की गई थी? डॉक्टर CN Mudaliar के द्वारा, TM Nair के द्वारा, पी चेट्टी के द्वारा, PTS Chetty के द्वारा, AM Thyamal के द्वारा। और ये एक तरीके से नॉन ब्राह्मण कॉन्फ्रेंस थी जिसमें कास्ट सिस्टम क्रिटिसाइज करने की कोशिश की गई थी, ब्राह्मण के डोमिनेशन क्रिटिसाइज करने की कोशिश की गई थी। तो ये आई थी 1916 में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Who replaced Pethick Lawrence as secretary of state for India in April 1947? अप्रैल 1947 में किसने भारतीय राज्य सचिव के तौर पर पेथिक लॉरेंस का स्थान ग्रहण किया? पहले कौन थे? पहले सेक्रेटरी ऑफ स्टेट कौन थे? पहले सेक्रेटरी ऑफ स्टेट 1858 एक्ट से आए थे। पहले कौन थे? और ये थे आखिरी वाले। पहला आपको पता होना चाहिए, ये तो आखिरी वाले आपके सामने हैं इस आंसर के अंदर, ठीक है। सेक्रेटरी ऑफ स्टेट 1947 के अंदर कौन थे और ये आखिरी थे, ये थे लॉर्ड लिस्टल। तो पहले कौन थे? पहले थे लॉर्ड स्टैनली, पहले सेक्रेटरी ऑफ स्टेट बने थे 1858 के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्लीमेंसी किसको बोला जाता है? 1857 क्रांति, अच्छा अच्छा फिर तो आंसर ही पता चल जाएगा, ठीक है। Which viceroy had the derisive epithet of clemency prefixed to his name from his own countrymen? तो किसके लिए बोला गया था ये? किसके लिए बोला गया था? किसके लिए बोला गया था? ये बोला गया था कैनिंग के लिए। 1857 क्रांति हुई, 1857 क्रांति के बाद बहुत सारे लोगों को पनिशमेंट दी गई थी, लेकिन कैनिंग उस टाइम पर वॉइसरॉय थे, उन्होंने गवर्नर जनरल भी था आखिर एक तरीके से इंडिया के, पहले वॉइसरॉय भी थे, और उन्होंने बहुत सारे लोगों को माफ भी कर दिया था। इस तरीके से इसी वजह से इनको बोला जाता है clemency Canning. Okay, clemency Canning के नाम से वो जाने जाते थे। एज ऑफ कंसेंट एक्ट 1891, 1860 में पहली बार आया था, उसने एज कितनी की थी? 1891 में कितनी एज की थी? 1928 से कितनी एज हुई थी? तो यहां पे पूछा गया 1891 से कितनी एज की थी, 1891 से कितनी एज की थी, ये पूछा गया है, ठीक है, बताओ जल्दी।
1891 से एज कितनी की थी? वो की थी 12। 1860 से कितनी थी? 10। 1928 शारदा एक्ट से कितनी की थी? 14। ठीक है, सो करेक्ट आंसर यहाँ पे 14। Under whose leadership the Public Service Commission appointed which recommended the raising of age of raising the maximum age. Age को बढ़ाओ क्योंकि काफी कम एज की गई थी, लिट्टन ने काफी कम एज कर दी थी, तो इसको बढ़ाओ। और ये कमीशन कब आया था? 1886 के अंदर आया था ये कमीशन ये, ठीक है। और इस कमीशन का नाम क्या था जिसने एज को रिकमेंड, एज को बढ़ाने की कोशिश की थी? तो इस एज, ये कौन सा कमीशन है? कमीशन का नाम है Sir Charles Aitchison commission. Aitchison commission इसके नाम से जाना जाता है। Who took up the issue of cow protection in 1871? 1871 के अंदर काउ प्रोटेक्शन का मूवमेंट राम सिंह ने मूवमेंट की स्थापना की थी, ठीक है, राम सिंह ने इस मूवमेंट की स्थापना की थी। तो करेक्ट आंसर से क्या होगा? करेक्ट आंसर से क्या होगा? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। Correct answer is it is Kukas. B is the correct answer. Arya Samaj 1875 के अंदर आया था, ये तो 1828 तक ही 1820s में ही आ गया था, ठीक है। तो इससे इसका तो कोई काउ प्रोटेक्शन से लेना देना नहीं है। आर्य समाज का है लेकिन वो 1875 के अंदर आया था, तो ये 1871 पूछ रहा है, तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? कुक्काज हो गया, ठीक है। अकाली तो 1920s के अंदर आई थी, ठीक है। Which leader proposed to Dada Saheb Phalke to start the Hindustan Cinema Film Company, which was to collaborate with some American producers in making films for export as well as for domestic market? किस नेता ने दादा फाल्के को विदेशी तथा घरेलू बाजार निर्यात हेतु अमेरिकन निर्माताओं के सहायता के लिए फिल्म निर्माण के क्षेत्र में हिंदुस्तान सिनेमा फिल्म कंपनी की शुरुआत करने का प्रस्ताव दिया था? फिल्म बेस्ड क्वेश्चन थोड़े डिफिकल्ट होते हैं लेकिन देखते हैं, ठीक है। सो कौन से लीडर थे जिन्होंने दादा साहिब फाल्के को कहा था कि आपको हिंदुस्तानी सिनेमा फिल्म कंपनी स्टार्ट करनी है? तो ये थे Bal Gangadhar Tilak. B is the correct answer. 33rd पे चलते हैं। 33rd, तो ये भी फिल्म बेस्ड क्वेश्चन है। Who were the agents of the Lumiere brothers who first exhibited film clips on the cinematography in Bombay in 1896? Bombay में 1896 के वर्ष में लुमेर बंधुओं का प्रतिनिधि कौन था जिन्होंने चलचित्र पर प्रथम बार फिल्म विकल्प प्रदर्शित किया था? तो Louis Vincent, Very Mary Sister, R G Torney, Franz Osten, Karandikar and Divakar, कौन थे ये? Correct answer, correct answer it is yes, correct answer is Vevery and Mere sister. ठीक है। और 34th Bina Das revolutionary थी। अब इनका कॉलेज पूछा गया है, बीना दास रेवोल्यूशनरी थी, ये नहीं पूछा गया इन्होंने किनको उड़ाया। ओके, <laughs> स्टैनली जैक्सन तो उन्होंने दे दिया, लेकिन यहाँ पे ये पूछा गया है इनका कॉलेज कौन सा था। बताओ अब कॉलेज कौन पूछता है? हाँ, आप भी सब सोच रहे हो कि कॉलेज कौन पूछता है। <laughs> कॉलेज कौन पूछता है, यहाँ पे कॉलेज पूछा गया था। तो Correct answer is, correct answer is, हाँ, तो कौन से कॉलेज की थी ये? ये कॉलेज थी Diocesan women's college, diocesan women's college, तो उस कॉलेज से ये बिलोंग करती थी, ठीक है। अगेन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो 1932 में इन्होंने इनको उड़ाया था। किसको उड़ाया था? स्टैनली जैक्सन को उड़ाया था 1932 में, 6 फरवरी 1932। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। 1850 में न्यू इनफील्ड राइफल आई थी, उसने रिप्लेस कर दिया था पुरानी गन को, क्योंकि इनफील्ड राइफल से काफी कंट्रोवर्सी हो गई थी, ठीक है। सो अच्छा, न्यू इनफील्ड राइफल आई थी 1850 में, जिसने काफी कंट्रोवर्सी क्रिएट की थी, तो उससे उसने पुरानी जो गन थी उसको रिप्लेस किया था। वो पुरानी गन कौन सी थी? ब्राउन बीस, टेलीविजन, ब्रुंशविक, बेकर। तो वो पुरानी गन कौन सी थी? उस पुरानी गन को बोला जाता है ब्राउन बिस। और ये अंकल जो खड़े हैं आपके सामने, ये ही हाथ में ले खड़े हुए हैं ब्राउन बिस को, ठीक है, दिख रहे हैं ना ईस्ट इंडिया कंपनी के अंकल, ठीक है, तो ये ही यूज कर रहे हैं ब्राउन बिस को। 36 की तरफ चलते हैं। Who hoisted the flag at Gowalia Maidan, Bombay on 9 August 1942 during the Quit India Movement? Bharat छोड़ो आंदोलन के दौरान 9 अगस्त 1942 को बॉम्बे ग्वालियर टैंक मैदान में किसने झंडा लहराया? अरुणा आसफ अली ने, सरोजिनी नायडू ने, विनोबा भावे ने और आसफ अली ने। तो 1942 में आपकी क्विट इंडिया मूवमेंट शुरू हो चुकी थी, लेकिन ग्वालियर टैंक पे झंडा किसने फहराया था? तो वो किसने फहराया था? किसने फहराया था? Correct answer is Aruna Asaf Ali. A is the correct answer. बहुत सिंपल क्वेश्चन था। कौन से फॉरेन ट्रैवलर हैं? ये पोर्तुगीज हैं, जिन्होंने बोला हुआ है कि विजयनगर एम्पायर पे 90,000 लोग थे जो रेडी थे हथियार उठाने के लिए, लड़ने के लिए रेडी थे वो। तो कौन से हैं ये? ठीक है, सो नुनीज, स्टेफेनो, निकिटिन, निकोलो कुंटी। 90,000 लोग हैं रेडी है लड़ने के लिए। कब लड़ना है बताओ आप, बस बताओ, बंदे भी बुला लेंगे। तो किसने बोला हुआ है ये? ये बोला हुआ है, अच्छा कुंटी ने बोला हुआ है, इटालियन, इटालियन है कुंटी, ठीक है, उन्होंने बोला हुआ है, ठीक है। Nikitin Russian, Nuniz Portuguese, Stefano Italian, ठीक है, सो कुंटी ने बोला हुआ है। हाँ जी। <clears throat> Next question, भारतीय राष्ट्रवाद इतिहास लेखन लंबे समय काल से अभिजात्यवाद से प्रभावित रहा है। मतलब कि जो राष्ट्रवाद के बारे में लिखा गया है वो एलिटिस्ट वे में लिखा गया है, ओके, एलिटिस्ट वे में लिखा गया है। अब यहां पे वो ये उनको क्रिटिसाइज करने की कोशिश कर रहे हैं। बताओ जल्दी करेक्ट आंसर क्या है। कुछ भी कहो, PYQ तो आराम से सॉल्व करने में ही मजा आता है, तो आराम से सॉल्व करो भाई। मैंने कब कहा कि आप जल्दी जल्दी सॉल्व करो, क्वेश्चन पढ़ो, सॉल्व करो, ठीक है।
क्वेश्चन पढ़ो, सॉल्व करो। तो किसने लिखा हुआ है, कौन सा इतिहासकार वर्ग है जिसने लिखा हुआ है? तो वो है सबाल्टर्न। सबाल्टर्न बोलते हैं कि जो पूरी की पूरी हिस्टोग्राफी है वो पूरी इलिटिस्ट है, है ना। हिस्टोग्राफी को इलिटिस्ट उसने कहा है और कहा कि आपने निचले तबके के जो लोग हैं उसके बारे में कभी बात ही नहीं की, कैसे वो पार्टिसिपेट करते हैं राष्ट्रवादी आंदोलन में। तो subaltern studies. Ranajit Guha, to whom did the Mahatma Gandhi advise the following? तो किसने, महात्मा गांधी ने किसको ये सलाह दी है? मैंने आपके संदेश भेजा है कि आपको भूमिगत रहकर अपनी ऊर्जा नहीं नष्ट करनी चाहिए, आप कंकाल बनकर रह गए हैं, बाहर आइए, आत्मसमर्पण कीजिए और अपनी गिरफ्तारी के लिए घोषित इनाम राशि को अर्जित कीजिए। तो इसकी ये स्टेटमेंट है, तो गांधी जी की स्टेटमेंट है, लेकिन किसके लिए है? गांधी जी की स्टेटमेंट है, लेकिन किसके लिए है ये? ठीक है, आपको ये बताना है किसके लिए है ये, किसके लिए है ये? है अरुणा आसफ अली के लिए। उनके लिए स्टेटमेंट है कि बाहर आइए और सरेंडर कर दीजिए। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है रेवेन्यू ऑफिशियल्स के ऊपर क्वेश्चन है। जो कानूनगोज थे वो कौन थे? Revenue officials. कानूनगोज कौन थे? रेवेन्यू ऑफिशियल, जो राजस्व इकट्ठा करने में मदद करते थे। अब 5 स्टेटमेंट दिया उनके लिए। अकबर बोलते हैं कि हमने कानूनगोज को जागीर दी कि वो हमारे लिए राजस्व इकट्ठा करने में मदद करते थे। कानूनगोज को लॉ एंड ऑर्डर भी देखना पड़ता था। तीसरा बोल रहा है कानूनगोज चौधरी और मुकद्दम के साथ कबूलियत साइन कराते थे, ठीक है, सिग्नेटरीज होते कबूलियत, वो साइन करते कबूलियत को, जो ड्रॉन बाय the अमीर, जो किसानों को साइन करना होता था। कानूनगोज को ये भी रिपोर्ट करना होता था, कोई अगर गलत काम कर रहा है तो उनको रिपोर्ट करना होता था। कानूनगोज को सारी इंफॉर्मेशन रखनी होती थी रेवेन्यू रिकॉर्ड्स की, कितना कितना पैसा इकट्ठा हो रहा है। तो बताओ करेक्ट आंसर क्या है? बहुत सिंपल क्वेश्चन है, कोई मुश्किल नहीं है, ये मत बोलो कि मुश्किल है क्वेश्चन। हिंदी के अंदर भी देखो, हिंदी के अंदर भी देखिए, 5 स्टेटमेंट है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आसान क्वेश्चन है यार, मुश्किल तो है ही नहीं। हाँ, अगर आप दिमाग के अंदर सोच के बैठ जाओ ये मुश्किल है तो नहीं होगा। सारे क्वेश्चन सिंपल होते हैं, कुछ होते हैं मुश्किल, मैं नहीं बोल रहा हूँ सारे मुश्किल, सारे सिंपल होते हैं। वो क्वेश्चन होते हैं 10 के अराउंड, ओके, जो कि एग्जामिनर कभी आपसे सॉल्व कराना ही नहीं चाहता। तो करेक्ट आंसर क्या है? C is the correct answer, बिल्कुल ठीक है, C is the correct answer. तो मैं आपको समझा देता हूँ सी क्यों है, क्योंकि कानूनगोज को लॉ एंड ऑर्डर की कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं दी गई थी। जो आपका लॉ एंड ऑर्डर है उसकी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती थी उनकी, कानून व्यवस्था की रिस्पॉन्सिबिलिटी इनकी नहीं होती थी, शिकदर फौजदार उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती थी। तो बी को हटा दो, बी को हटा दो, बी को हटा दो, आ गया आपका आंसर करेक्ट, ठीक है, हो गया बिल्कुल सिंपल आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बलबन और theory of kingship, I hope आपको रट गई होगी, है ना, ये तो किसी को भी समझा दोगे आप। तो आज ऐसे करना, अपने पेरेंट्स को बलबन की थ्योरी ऑफ किंगशिप समझाना कि बलबन ऐसा अपने बारे में सोचता था, ठीक है, और उसकी वीडियो रिकॉर्ड करके मुझे भेज देना कि <laughs> ठीक है, करोगे ना? बलबन की थ्योरी ऑफ किंगशिप आपको अपने पेरेंट्स को समझानी है और समझा के उसको रिकॉर्ड करके मुझे भेजना है कि हम ऐसे समझा रहे हैं। करेगा कोई? है किसी में दम? है किसी में दम? <laughs> ठीक है, बलबन की थ्योरी ऑफ किंगशिप को देखो, हाँ जी बताओ जल्दी, कोई सुनता ही नहीं। सुनाओ ना, पकड़ के सुनाओ, आपके भाई बहन है, दोस्त है, उनको सुनाओ, बोलो कि बलबन ऐसा था, उसकी थ्योरी ऑफ किंगशिप ये थी, ठीक है, सुनाओ उनको, सब सुनेंगे। तो correct answer C is the correct answer. Reason क्या है सी करेक्ट होने का? रीजन क्या है सी करेक्ट होने का? देखो, बलबन की थ्योरी ऑफ किंगशिप में ये है कि मैं भगवान की प्रतिछाया हूँ, मेरे बराबर कोई भी नहीं है और सब लोग निचले दर्जे के लोग हैं, कोई मेरे बराबर नहीं है। कोर्ट ऐसी होनी चाहिए, कोर्ट के अंदर जैसी लोग आए कि वो ऑ के अंदर रह जाए कि ये क्या है, इतनी शानदार कोर्ट है। डेकोरम मेंटेन करना है। सुल्तान कभी कोर्ट के अंदर हंसते भी नहीं थे, किसी भी जोक पे भी नहीं हंसते थे, ठीक है। जैसे जोक मार दे कोई तो उस पर भी हंसते थे, जिसने जोक मार दिया उसकी गर्दन गई, ठीक है। इस तरीके से सुल्तान रिएक्ट करते थे। तो थ्योरी ऑफ किंगशिप नियाबत खुदा इसको बोला जाता था। Then Balban, ये गलत होता है ना कि exempted from all kind of decorum, कि कोई मर्यादा नहीं है, कुछ नहीं है, कोई शिष्टाचार नहीं है, उससे छूट दे दी है, तो गलत है, ये बिल्कुल ठीक है। वसाया में अपने बेटे को उन्होंने ये समझाई हुई है, बिल्कुल ठीक है। Then Afrasiab जो ईरानियन हीरो थे, उससे अपनी जीनियोलॉजी को उन्होंने ट्रेस किया, ना कि अरबिक, वो अरबिक नहीं थे, ईरानियन थे, ये भी गलत हो गया। जस्टिस तो बहुत इंपॉर्टेंट है, जस्टिस तो बहुत इंपॉर्टेंट, जस्टिस के बिना तो कुछ होगा ही नहीं, तो A C is the correct answer. समझ गए, समझ गए, है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, चलो मैं छुप जाता हूँ इस नेक्स्ट क्वेश्चन में, पूरा का पूरा बोर्ड घेर लिया है इस पूरे क्वेश्चन ने, <laughs> ठीक है। क्वेश्चन को समझो, आंसर करने की कोशिश करो। हाँ जी, क्वेश्चन को समझो, आंसर करने की कोशिश करो। हाँ जी, हो गया। सो करेक्ट आंसर है इसका A is the correct answer. Reason क्या है ये करेक्ट होने का? ये बोल रहा है कि जो सेटलमेंट है कोरमंडल कोस्ट के अंदर वो बिल्कुल ऑटोनॉमस है, उनका किसी से कोई लेना देना नहीं है, बिल्कुल फ्री है, फ्री तो कभी हो ही नहीं सकते भैया आप, ठीक है। तो ये आपका गलत है। सेकेंड स्टेटमेंट जो बोल रहा है कि शहरी केंद्र ने शिल्पकारों के बीच के जाति संज्ञा संजन को तोड़ दिया, नहीं, बहुत सारी सेटलमेंट अभी भी शहर के अंदर ऐसी थी जहां पे कास्ट डोमिनेट करती थी। कास्ट को शहर, क्या शहर के अंदर कास्ट टूट जाती है? बताओ, आप खुद ही बताओ, क्या शहर के अंदर कास्ट नहीं दिखती आपको? हर जगह दिखती है। ये तो गलत हो गया बिल्कुल। तो बचा क्या आपका CD, बस हो गया। देखो आपका करेक्ट आंसर, एलिमिनेट कर दो, ये बी को हटा दो, करेक्ट आंसर आपका आ गया, A is the correct answer, ठीक है। Next question, जमींदार के ऊपर क्वेश्चन है, ये PYQ है आपका, रिपीट हुआ है, PYQ है, रिपीट हुआ था आपका। जमींदार हेरिडिटरी होते थे, उनकी राइट सेलेबल नहीं थी, अभी थोड़े दिन पहले मैंने कराया था। जमींदार इंपॉर्टेंट बिचौलिए थे स्टेट और लोकल पॉपुलेशन के बीच में। जमींदार failed to force, Mughals failed to force zamindar to conform to the imperial authority, ठीक है, to a great extent. Zamindar was created only in areas outside the direct imperial authority under the Mughals. Sher Shah founded both Zamindar and Muqaddams, appropriating state share. तो पांच स्टेटमेंट दिए हुए आपके सामने। <clears throat> जमींदार वंशागत थी, इसलिए इसकी खरीद फरोख्त नहीं हो सकती थी। राज्य एवं गांव की क्षेत्रीय जनसंख्या के बीच जमींदार महत्वपूर्ण बिचौलिए थे। मुगल जमींदारों पर शाही अधिकार के विस्तार के अनुपालन का दबाव बनाने में सफल रहे। मुगल के शासन में जमींदार केवल प्रत्यक्ष शाही अधिकार क्षेत्र के बाहर थी। शेर शाह ने लिखा कि जमींदार और मुकद्दम राज्य के हिस्से में हड़प रहे हैं। Correct answer is B is the correct answer. और रीजन क्या भी करेक्ट होने का, पहले तो वो हेरिडिटरी नहीं थी, ये हटा दो, ठीक है, हेरिडिटरी नहीं थी, हटाओ, ठीक है। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज क्या है, मैं एलिमिनेट करने का तरीका बता देता हूँ, बहुत सिंपल है। ये बोल रहा है कि मुगल्स जो थे जमींदारों का भी कंट्रोल ही नहीं कर पाए, ऐसा था, मुगल जमींदारों को कंट्रोल नहीं कर पाए। जमींदार है क्या, किसी बादशाह के सामने जमींदार है क्या, ऐसे ही कंट्रोल हो जाएगा। तो सी को हटा दो बस, सी हटा, सी हटा, अच्छा यहाँ से सी नहीं है तो फिर बाकी भी आपको देखने पड़ेंगे। बाकी देखो जमींदार were created only in areas outside, बस वो बाहर ही थे, अंदर नहीं थे जमींदार, हर जगह थे जमींदार, तो ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया। बोल रहा है कि बस बाहर ही थे जमींदार, अंदर थे ही नहीं, ठीक है, तो ये भी गलत हो गया। Then Sher Shah ने कोशिश की थी जमींदार को कंट्रोल करने की, क्योंकि बिचौलिए थे एक तरीके से, ठीक है, तो कंट्रोल करने की उन्होंने कोशिश की थी, ये आपका ठीक है और ये आपका ठीक है, तो बी सही है बस, बाकी आपके गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, काफिले के ऊपर क्वेश्चन है, ये वो वाला पेपर है जहां पे इकोनॉमिकली क्वेश्चन पूरा पेपर चला गया था। ओके, तो ये पूछा गया है काफिले के ऊपर। Large kafilas offered protection to the movement of the goods. Kafilas also witnessed internal fights which sometimes resulted in fatalities. Banjaras camps were also called tanda. Water transport was found to be less expensive by many contemporary sources. Less of drought animals during movement of goods had to be borne by the traders to the full. माल की आवाजाही को बड़े काफिले संरक्षण प्रदान करते थे। काफिलों में आंतरिक झगड़े भी होते थे। तीसरा, बंजारों कैंप को तांडा कहा जाता था। जल परिवहन बहुत सारे समकालीन स्रोतों में कम खर्चीले प्राप्त होते हैं। माल की आवाजाही के दौरान प्रयुक्त होने वाले पशुओं की क्षति की भरपाई व्यापारी द्वारा की जाती थी।
तो करेक्ट आंसर 44 का करेक्ट आंसर क्या होगा? 44 का करेक्ट आंसर होगा B is the correct answer. Reason क्या है इसका? देखो सबसे पहले पहला स्टेटमेंट देख लो, काफिलास जो ट्रेडर होते थे जरूरी है भाई, ट्रेडर तो सबसे ज्यादा जरूरी होते हैं, उनको प्रोटेक्शन तो दी जाएगी। तो हर कोई जो सरकार होती थी, चाहे वो दिल्ली सल्तनत हो चाहे मुगल एम्पायर, उनको प्रोटेक्शन देती थी, कोई दिक्कत नहीं है, हम आपके लिए लोग देंगे, वो आपको प्रोटेक्शन देंगे, ठीक है। दूसरा यार सड़कों पे लड़ाई हो जाती है, तो ये बोल रहे हैं काफिले के अंदर लोग चल रहे हैं, उनके बीच में लड़ाइयाँ होती थी, आप बाहर निकल जाओ सड़कों पे, कोई ना कोई ट्रैफिक के अंदर आपको लड़ता हुआ मिलेगा, तो इसके अंदर क्या दिक्कत है? ये बोल रहे हैं काफिलों के अंदर लड़ाइयाँ होती थी, होता होगा भाई काफिलों के अंदर लड़ाइयाँ, एक किसी का घोड़ा होगा वो किसी किसी आगे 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 जो <laughs> जा रहा है उसमें घुस जाएगा, ठीक है, तो लड़ाई इनके बीच हो जाएगी, ठीक है, तो सही है बिल्कुल, दिक्कत है कोई क्या है इसके अंदर। बंजारा उसको तांडा भी बुलाया जाता था कैंप को। वाटर ट्रांसपोर्ट चीप होता था, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल चीप होता था। जो आपका ज़मीन के ऊपर अगर आप सामान लेके जाते हो तो महंगा होता है, और जो समुद्र के थ्रू सामान लेके जाते हो वो सस्ता होता है पानी के थ्रू, ठीक है, तो ये भी बिल्कुल ठीक है। चार स्टेटमेंट ठीक हो गए, तो बचा क्या आपका? ई बचा। अगर किसी की मौत हो जाती है, किसी की मृत्यु हो जाती है एनिमल की, तो उसका खर्जाना कौन भरेगा? उसका हर्जाना वही भरेंगे जो उनको एनिमल प्रोवाइड कर रहे हैं, जो उनको प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहे हैं, यानी कि स्टेट भरेगा। तो ये आपका गलत है, तो ये गलत है, तो करेक्ट आंसर आपका हो जाता है B is the correct answer. समझे? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करते हैं। विजयनगर शासकों के ऊपर क्वेश्चन है, समझो इस क्वेश्चन को भी। रूलर्स ऑफ विजयनगर, उनको असुपति बोला जाता था। घोड़े के ऊपर क्वेश्चन है, घोड़े की पूंछ के ऊपर क्वेश्चन है <laughs> घोड़े और घोड़े की पूंछ के ऊपर क्वेश्चन है। कितने घोड़े आते थे, घोड़े बाहर से आते थे, कितने पॉपुलर थे घोड़े, इसके ऊपर पूरा क्वेश्चन पूछा गया है। समझ में आ गया क्वेश्चन? क्लियर है? Correct answer is it is D is the correct answer. घोड़े हिंदुस्तान के अंदर ब्रीड ही नहीं होते थे, हिंदुस्तान में घोड़े पॉपुलर नहीं होते थे, ठीक है। हिंदुस्तान क्या पॉपुलर होते थे? घोड़े हमेशा बाहर से आते थे, ठीक है, तो हिंदुस्तान के नहीं पॉपुलर होते थे। और जो विजयनगर के शासक है वो घोड़ों को ब्रीड नहीं करते थे, ब्रीडिंग नहीं होती थी घोड़ों की यहाँ पे। तो डी तो बिल्कुल गलत है। विजयनगर शासक को बोल रहे हैं कि वो घोड़े की वो ब्रीडिंग पैटर्नाइज कर रहे हैं, तो ये तो गलत है। डी को हटा दो, डी को हटा दो, डी हटने से भी नहीं सॉल्व हो रहा है, बाकी भी देखना पड़ेगा। 30,000 घोड़े हर साल आ रहे हैं, हर साल घोड़े आएंगे 30,000, दूसरे साल 60,000 हो गए, तीसरे साल 90,000 हो गए, चौथे साल 1,20,000 हो गए, ठीक है। तो ये तो भाई बहुत लोगों की जगह फिर घोड़े ही रहेंगे, ठीक है। ये 30,000 सालाना नहीं आते थे, 30,000 टोटल होंगे, ठीक है। तो ये तो गलत हो गया, सी भी गलत हो गया आपका, सी हो गया गलत, सी हो गया गलत, हो गया आपका आंसर आ गया, देखो आ गया, इतना सिंपल क्वेश्चन था ये। D is the correct answer, है ना, ठीक है। हाँ, तो इंडिया के अंदर हाथ घोड़े नहीं थे, घोड़े बाहर से आते थे और इंडिया के अंदर कुछ और चीज़ फेमस होती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बलूतेदार अलूतेदार के ऊपर क्वेश्चन है, बलूतेदार्स के ऊपर क्वेश्चन है। बलूतेदार्स कौन थे? 12 कैटेगरी के विलेज आर्टिजन सर्वेंट्स होते थे। दूसरा, बलूतेदार्स को 4 कैटेगरी के अंदर डिवाइड किया गया है। हिंदू टेम्पल कीपर बलूतेदार के पार्ट नहीं थे, बलूतेदार के पास परमानेंट राइट थी, उनको वतन बलूतेदार बोलते थे। Certain category balutedars for also given revenue free lands for cultivation in the village communities. तो 5 स्टेटमेंट दिए हुए हैं, ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, 5 के 5 स्टेटमेंट, <clears throat> 5 के 5 स्टेटमेंट देखो क्या है। Correct answer is, it is A is the correct answer. क्या है रीजन करेक्ट होने का? ए के करेक्ट होने का रीजन क्या है? ध्यान से देखो इस क्वेश्चन को, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। देखो बलूतेदार्स होते थे, वतन दो कैटेगरी के बलूतेदार्स होते थे, एक वतन बलूतेदार्स, एक अलूतेदार्स। अलूतेदार्स बाहर से आते थे और वतन बलूतेदार्स, जिनको बलूतेदार्स बोला जाता था, वो वहीं पे रहते थे, ठीक है, वहीं पे उनकी राइट्स दी गई थी, वो सर्विस परफॉर्म करते थे उन लोगों के लिए जो वहाँ पे रहते हैं, ओके। और उनको ज़मीन भी दी जाती थी, उनको काइंड भी दिया जाता था, कैश भी दिया जाता था, सारी चीज़ें, सारे ऑप्शन थे उनके पास, ओके। और जो हिंदू टेम्पल कीपर्स है वो बलूतेदार्स के पार्ट हुआ करते थे। तो ये स्टेटमेंट गलत है, ये स्टेटमेंट गलत है। तो सी को हटाओ, सी को हटाओ, सी हट गया, फिर भी ऑप्शन नहीं आ रहा आपके पास। आप डी देखो, डी बिल्कुल ठीक है, इनको वतन बलूतेदार्स बोला जाता था और इनको रेवेन्यू फ्री लैंड भी जाता था। इसके अंदर ये थोड़ी ना बोल रहा है कि only revenue free land grant दिया जाता था, रेवेन्यू लैंड दिया जाता था उनको, जमीन लीजिए, कोई टैक्स आपको पे करने की जरूरत नहीं है, तो ये भी बिल्कुल ठीक है, है ना। तो डी सही है, ई सही है, डी सही है, ई सही है। कहाँ पे दिया हुआ है डी और ई? डी यहाँ पे दिया हुआ है, ई यहाँ पे दिया हुआ है, डी ई यहाँ पे दिया हुआ है, तो ये दोनों सही है। अब हिंदू टेम्पल्स वाला इसको हटाओ, इसको हटा दिया, फिर भी नहीं आ रहा आपका आंसर। बलूतेदार्स 12 कैटेगरी हुए, यहाँ से आपका आंसर आ गया, 12 कैटेगरी के हुआ करते थे वो, ठीक है, ये आ गया आपका आंसर हो गया। A D is the correct answer. Balutedars 12 category के हुआ करते थे जो सर्विस परफॉर्म करते थे, जैसे विजयनगर एम्पायर के अंदर भी जो एंगर सिस्टम थे वो भी 12 कैटेगरी के थे, बलूदार से 12 कैटेगरी के अंदर हो गए, तो A D is the correct answer. Next question, so ये है दिल्ली सल्तनत की आर्किटेक्चर के ऊपर क्वेश्चन, दिल्ली सल्तनत की आर्किटेक्चर के ऊपर क्वेश्चन। तो इल्तुतमिश ने बनाया सुल्तान गरी अपने बेटे के लिए। कुतुब मीनार के 5 माले थे, square type of tombs Khiljis के अंदर प्रेवलेंट थे, arches with fringes at Atala Masjid are influenced by the Tughlaq style, slanting wall of the tomb of GST show influence of Ilbari style. बताओ करेक्ट आंसर क्या है?
Correct answer is, it is D is the correct answer. तो पहले तो कुतुब मीनार ओरिजिनली 5 माले नहीं थे, उसके 4 ही थे, 4 ही डिजाइन किए गए थे। इल्तुतमिश ऐबक 1 बनवाया, फिर इल्तुतमिश 3 बनवाया, ठीक है, फिर उसके ऊपर बिजली करी, फिर फिरोज शाह एक और बनवा दिया, ठीक है, रिपेयर करा के एक और बनाया, तो 5 माले का तब बना था, ओरिजिनली 4 का ही था। तो ये गलत है, बी को हटा दो, फिर भी आंसर नहीं आ रहा भाई। हाँ, स्लैंटिंग वॉल, इस तरह की वॉल्स जो तुगलक्स के अंदर देखी जाती है, उसके ऊपर इल्बरी की कोई स्टाइल का प्रभाव नहीं था, ये केवल उन्हीं की थी, इल्बरी का कोई प्रभाव नहीं था। ई को हटा दो, ई हटा, ई हटा, आ गया आंसर। देखो दो स्टेटमेंट से आपका आंसर आ गया, इतना सिंपल क्वेश्चन था, ठीक है। सुल्तान गरी इल्तुतमिश ने बनाया था नसीरुद्दीन महमूद के लिए, बिल्कुल ठीक है, ये बिल्कुल ठीक है, ए के अंदर कोई दिक्कत नहीं है। ये आपका 4 है। उसके बाद हम मूव ऑन करते हैं, square type of tomb prevalent under Khiljis, गलत हो जाता है ये भी। आर्चेज विद फ्रिंजेस एट, ये बिल्कुल ठीक है, ए डी बिल्कुल ठीक है, ओके, ए और डी सही है, बाकी सारे गलत हो जाते हैं। ओके, चलो आगे की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 48 क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। रेख्ता क्या है? रेख्ता क्या है? रेख्ता, ओके, अब देखो रेख्ता को मैं रिप्लेस कर देता हूं वर्ड उर्दू से, रेख्ता इक्वल्स टू उर्दू। अब पढ़ो इस क्वेश्चन को, अब पढ़ो इस क्वेश्चन को। अब अगर आपको रेख्ता का मतलब समझ, या तो रेख्ता का पता होना चाहिए कि रेख्ता को उर्दू बोलते हैं, अगर उर्दू पता चल गया फिर आपका आंसर निकल के आ जाएगा। ओके, चलो बताओ आंसर क्या है, जल्दी बताओ आंसर क्या है। <clears throat> So correct answer is सारे स्टेटमेंट ठीक है, A B C D is the correct answer. ये बोल रहा है पांचवा स्टेटमेंट देखो कि संरक्षण उर्दू को नहीं मिला हुआ था मुगल्स के टाइम पर, ये तो बिल्कुल सही है ना। पांचवा कहाँ पे दिया हुआ है? यहीं पे दिया हुआ है। क्या उर्दू डेवलप नहीं हो रही थी मुगल्स के टाइम पीरियड पे? उसको संरक्षण नहीं मिला हुआ था? मिला हुआ था। पांचवा कहाँ पे दिया हुआ है? यहीं दिया हुआ है। हो गया आपका आंसर करेक्ट, ठीक है। हिंदी और पर्शियन दोनों के अंदर, हिंदी भी यूज होती है उर्दू के अंदर, पर्शियन भी होती है यूज उसके अंदर। भक्ति सेंट्स लिखते थे रेख्ता के अंदर, सूफी सेंट्स भी लिखते थे रेख्ता के अंदर, म्यूजिकल टर्मिनोलॉजीज रेख्ता के अंदर आपको देखने को मिलती है 18वीं शताब्दी में, सब देखने को मिलता है। सारे के सारे स्टेटमेंट सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Tipu Sultan declared himself Asha, Badshah and Qutba was read on his name. Tipu Sultan introduced the Muhammadi era. Tipu struck a new currency called Imami. Imami cream. अच्छा <laughs> इमामी क्रीम, इमामी क्रीम होती है ना, है ना। Tipu persecuted Mahdavis under his rule. Kannada Christians faced imprisonment and hardship during Tipu rule. जल्दी बताओ करेक्ट आंसर क्या है टीपू सुल्तान के ऊपर।
Correct answer is it is D is the correct answer. तो दिक्कत क्या है इस क्वेश्चन के अंदर, इसके अंदर दिक्कत क्या है सर? इंक्रीज स्पीड। अरे मैं इंक्रीज कर दूंगा स्पीड, फिर आपको समझ में नहीं आएगा ना। हाँ, ये मैं भगा दूं सेशन को, ऐसे ऐसे कर दूं, फिर आप सुल्तान नहीं, टीपू सुल्तान नहीं, जो पहले क्या होता था जब हैदर अली हो गए या टीपू सुल्तान हो गए, जो वुडियार राजा थे उनके लिए रूल करते थे, उसको एज अ पपेट रूल कर रहे थे, वो पपेट था बस, और उनके ही अंदर वो रूल करते थे, भले ही सारी पावर इनके पास हो, वो पपेट की तरह था। लेकिन जब वो डेथ होती है वुडियार राजा की, तो टीपू सुल्तान ने मना कर दिया कि मैं आपको गद्दी के ऊपर नहीं बिठाऊंगा। ओके, साफ साफ उन्होंने मना कर दिया। तो पहला स्टेटमेंट उसी से पूछ रहा है कि उन्होंने अपने आप को बादशाह बोल दिया, अपने अपने नाम पे खुतबा पढ़ना शुरू कर दिया। ओके, टीपू सुल्तान ने मोहम्मदी एरा भी इंट्रोड्यूस कर दिया, नए सिक्के बना दिए, इसको इमामी बोला जाता है, महादवीज को भी प्रोसिक्यूट किया, जो भी उनके खिलाफ बोलेगा उनको उन्होंने मारना शुरू कर दिया था। तो ये सारे के सारे स्टेटमेंट टीपू सुल्तान से जुड़े हुए हैं। तो correct answer D is the correct answer. ये क्वेश्चन ड्रॉप हुआ था, रीजन क्या है इसके ड्रॉप होने का, मैं आपको समझा देता हूं रीजन क्या है, ये ड्रॉप क्यों हुआ था। एक तो पहले तो ये पहले मैं बता देता हूँ ड्रॉप क्यों हुआ था। पहले तो गंगा देवी ने लिखा हुआ है मधुरा विजयम, ये गंगा देवी ने लिखा हुआ है, ठीक है। फिर उसके बाद कृष्णदेव राय ने लिखी हुई है मुक्ता मलियादा, ठीक है। तो ये गलत, ई गलत, ओके, ये आपका ठीक है, ये आपका ठीक है, केवल बी डी ठीक है, बाकी सारे गलत है। केवल बी और डी ठीक है, बाकी सारे गलत है, कहीं भी बी और डी दिया ही नहीं हुआ है, तो इस वजह से अब क्वेश्चन ड्रॉप हुआ था। समझ में आ गया क्यों ड्रॉप हुआ था? केवल बी और डी सही दिया हुआ है, बाकी सब गलत है। और ये वाला जो है डी वाले में क्या दिक्कत है, इसमें दिक्कत है कि तिरुलंबा जो पोएट थे विजयनगर एम्पायर के अंदर, उन्होंने लिखा हुआ था वरदम्बिका परिणयम, वरदम्बिका परिणयम इन्होंने इनके द्वारा लिखा गया था, ठीक है। हाँ, डी ठीक है और बी ठीक है, बाकी सब गलत है। ये हो गया कृष्णदेव राय का मुक्ता मर्यादा, गंगा देवी ने लिखा हुआ है मधुरा विजयम, और ये वरदम्बिका परिणयम किसके द्वारा लिखा गया है? तिरुलंबा, जो विजयनगर के पोएट थे, उन्होंने जो किंग थे अच्युता देव राय, उनकी मैरिज स्टोरी के बारे में लिखा गया है, संस्कृत के अंदर ये दिया गया है। ओके, तो बी डी ऑप्शन के अंदर है ही नहीं, तो ये हो गया गलत, ड्रॉप हुआ था इसी वजह से। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। <clears throat> Next question की तरफ, Sultan Razia appointed officers named Khwaja to regulate the income and the expenditure of the empire. Alauddin AK introduced agrarian reforms to bring all revenue payers under the state dues without exemptions. Firo FST introduced a allowance to help the peasant in distress. Izara system increased the plight of the peasants. And चौथा क्या नहीं लिखा गंगा देवी ने? मधुरा विजयम गंगा देवी तो है, ये गंगा देवी नहीं है वरदम्बिका परिणयम, ये है तिरुलंबवा, ठीक है, और कृष्णदेव राय मुक्ता मलियादा। समझ में आ गया? चलो बताओ अब इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है।
Correct answer is A is the correct answer. Reason क्या है? ये बलबन ने किया था, बलबन ने ख्वाजा को अपॉइंट किया था क्योंकि उसकी इनकम पता लगानी थी कि मेरे एम्पायर से कितनी इनकम आती है, ना कि रजिया। तो ये गलत हो गया, ये गलत हो गया। फिर उसके बाद हम पहुंचते हैं अलाउद्दीन खिलजी ने ये तो एग्रेरियन रिफॉर्म्स किए थे। बी बिल्कुल ठीक है, बी दो जगह दिया हुआ है। तीसरा देखो एमबीटी ने किया था, ना कि एफएसटी ने। एमबीटी ने टक्कवी लोन्स को इंट्रोड्यूस किया था, इजारेदारी सिस्टम से किसानों को शोषण होता था, तो हो गया आपका D is the correct answer. Abolish नहीं की थी जमींदार के राइट्स, वो थे उस टाइम पीरियड पे भी, तो correct answer A is the correct answer. Which of the following were not the part of Mughal Rajput alliance? निम्नलिखित में से कौन से मुगल राजपूत मैत्री के भाग नहीं थे? मैरिज, मनसबदार, वतन जागीर, इनाम जागीर, सुलह कुल। कौन नहीं थे मुगल राजपूत अलायंस के, मुगल राजपूत मैत्री के कौन से नहीं थे? इस क्वेश्चन के अंदर प्रॉब्लम था, ये दो होना चाहिए था, इनाम और सुलह कुल, लेकिन डी कहीं दिया ही नहीं हुआ है, ठीक है। सो उन्होंने मोस्ट अप्रोप्रिएट ऑप्शन लिया, और मोस्ट अप्रोप्रिएट क्या है? मनसबदारी। एक मिनट, मोस्ट अप्रोप्रिएट क्या है? मनसबदारी एंड इनाम, ठीक है, ये उन्होंने लिया। हालांकि होना चाहिए था डी एंड ई। अब मोस्ट अप्रोप्रिएट क्या आता है? मनसबदारी एंड इनाम, क्योंकि वतन जागीर तो सबसे ज्यादा राजपूत को ही दी जाती थी। Which of the following Sanskrit work are considered as a biographies, historical narratives of the ancient Indian kings? निम्नलिखित में से कौन सी संस्कृत की पुस्तक प्राचीन भारतीय राजाओं की जीवनी ऐतिहासिक वृत्तांत के रूप में जानी जाती है? तो कौन सी है? दो पुस्तकें हैं, अच्छा दो नहीं है, ज्यादा, पांच दिए, पांच में से आपको निकालनी है कितनी है। करेक्ट आंसर is दो, <laughs> दो मैंने बता ही दिया। तो हर्षचरिता एंड आपका मुद्राक्षा, ये दो पुस्तकें हैं जो इस चीज के लिए जानी जाती है। चलो सबके बारे में पढ़ लेते हैं। पहला है आपका स्वप्न वत्सराता, ये किसके द्वारा लिखी गई है? भाषा के द्वारा लिखी गई है ये, ठीक है, ये भाषा के द्वारा लिखी गई एक ड्रामा है। ये एक किसके बारे में बताता है? जो वत्स राजा थे उदयन और वसवदत्ता, जो डॉटर थे प्रियदत्त की, उनके बारे में बताता है, ठीक है। Then दूसरा आप देखो हर्षचरिता। हर्षचरिता किसके द्वारा लिखा गया है? राजा हर्षा के लिए है, और ये किसने लिखा है? बाना भट्ट ने लिखा हुआ है, और बायोग्राफी एक तरीके से हर्षा की। तीसरा क्या है? तीसरा है मुद्राक्षा, मुद्राक्षा विशाखादत्त, ये तो आपको पता ही है। चौथा क्या है? चौथा है विक्रमवास्य। विक्रमवास्य एक संस्कृत प्ले है, कालिदास के द्वारा लिखा गया था ये। पांचवा क्या है? शिवा संग्रामा, ये किसके द्वारा लिखा गया था? Not known, जो इसका राइटर है उसके बारे में नहीं पता है। तो ये पांच चीजें हैं, प्लीज इसको नोट डाउन जरूर कर लेना। टेलीग्राम चैनल में भेज दूंगा मैं पीडीएफ ये, ठीक है। UGC net history by Ashwani.
इस टेलीग्राम चैनल में भेज दूंगा, ज्वाइन कर लेना सब। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Which of the following places are famous for generating knowledge through the philosophical debates during 12th and 16th century? 12 से 16वीं शताब्दी के बीच में जो नॉलेज जनरेट करने वाले जो जगह है उनके बारे में आपको बताना है। ओके, वैसे तो बाकी की भी जगह थी, लेकिन ये पूछ रहा है कि 12 से 16वीं शताब्दी के बीच में तो दो जगह थी, वो कौन कौन सी दो जगह थी? आपका मिथिला हो गया और नवादीप हो गया, ये दो जगह थी जहां पे नॉलेज जनरेट हो रही थी। 55th संगम लिटरेचर का मोस्ट डिफाइनिंग फीचर, तमिलिका होता है तमिल लैंड, ये पूछ रहा है मोस्ट डिफाइनिंग फीचर। ठीक है, तो आप थोड़ा साइड हो जाओ। <laughs> Most defining feature Sangam literature क्या है? तमिलिका मतलब होता है Tamil land. Okay, correct answer is B and D, यानी कि आपका पुराम एंड अकाम, तमिल लैंड हो गया तमिलकम, एंड उसके बाद पुराम का मतलब पुराम और अकम ही है जो इसको डिफाइन करता है। नलिया दिव्या प्रबंधम, ये तो नलिया दिव्या प्रबंधम है उसके बारे में लिखा हुआ है, और वो तो अलवर्स के बारे में है, ठीक है, कंपाइल की गई थी नाथुमणि के द्वारा। और आखिरी में आपका हो गया पुराम एंड अकाम, वो क्या है? पुराम जो है एक हीरोइक पोएम्स है, हीरोइक पोएम्स है, पोएम्स एक तरीके से हीरोइक पोएम जिसमें डिस्क्राइब किया गया है जो किंग्स है, वॉरियर्स है उनके बारे में। अकाम क्या है? ये एक तरीके से लव पोएम्स हैं जो इमोशंस को एक्सप्रेस करती है किसी इंडिविजुअल के बारे में, ठीक है। सो बी एंड डी है जो इससे अप्रोप्रिएट कनेक्ट कर रहे हैं। तमिल जो तमिल लैंड हो गया, सोद का कोई यहाँ पे मतलब है ही नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन 56 क्वेश्चन। सो यहाँ पे क्या पूछा जा रहा है? मंगल पांडे के ऊपर क्वेश्चन है, डॉक्टर एंड लैब्स के ऊपर क्वेश्चन है। फकीरुद्दीन की स्टोरी ये थी कि उसको बोला गया था कि हम आपको बना देंगे, डलहौजी ने बोला था कि हम आपको बना देंगे, लेकिन कैनिंग ने मना कर दिया, ये बोला गया था, ठीक है। फखरुद्दीन बहादुर शाह के बाद ये होने वाले थे, लेकिन उनकी डेथ हो गई, उसके बाद मना ही कर दिया। तो करेक्ट आंसर क्या है? C is the correct answer. तो तीन स्टेटमेंट ऊपर के बिल्कुल ठीक है। रिलीजियस डिसेबिलिटी एक्ट ये ठीक है, रिलीजियस डिसेबिलिटी एक्ट 1850 हो गया, 1850 के अंदर आया था। जनरल हैविट जो थे ऑफिसर थे जो मेरठ के अंदर कमांड कर रहे थे। ओके, तो A C A C A B C E is the correct answer. Next question देखो, ब्रिटिश रूल के ऊपर क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़ो इस क्वेश्चन को, इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो। Correct answer is B is the correct answer. Reason क्यों है बी करेक्ट होने का? ये बोल रहा है सारे स्टेटमेंट ठीक है कि जो डी इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ, जो बाहर से व्यापार हो रहा था अंग्रेजों का, उससे हानि पहुंच रही थी हिंदुस्तान के व्यापार को। तो पहला स्टेटमेंट यही बोल रहा है कि जो ग्रोथ थी वो नेचुरल नहीं थी, नॉर्मल नहीं थी, उन्हीं के फेवर में थी, उन्हीं के साम्राज्यवाद को वो सर्व करती थी, ठीक है। दूसरा बोल रहा है कि इम्बैलेंस था, उन्हीं के फेवर में था, हिंदुस्तानियों के फेवर में नहीं था, उन्हीं के फेवर में था। ड्रेन ऑफ वेल्थ हुआ, यहां से पैसा बाहर की तरफ चला गया, जो छोटी इंडस्ट्रीज थी, हस्तशिल्प थे, उसका नुकसान हो गया। चौथा स्टेटमेंट ये बोल रहा है, ठीक है। लोग गांव की तरफ जाना शुरू हो गए, चौथे स्टेटमेंट के अंदर ये बोला जा रहा है। पांचवें स्टेटमेंट के अंदर ये बोल रहा है कि सब लोग अर्बन के अंदर भी खराब हो गए, जो हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री थी वो भी खराब हो गई, तो सारा नुकसान हो गया। तो ये पांचों के पांचों स्टेटमेंट सही है बिल्कुल। नेक्स्ट तक चलते हैं। 6 बजे भी क्लास है भाई, क्यों नहीं है? 6 बजे आपके ऊपर क्लास है। <laughs> कहाँ जा रहे हो आप? जब हम मेहनत करने के लिए रेडी है तो आप कहाँ जा रहे हो? पढ़ो बैठ के। 6 बजे भी क्लास है, 6 बजे ही मिलेंगे। मैं 2 बजे से क्लास ले रहा हूँ, मैं 2 बजे से क्लास ले रहा हूँ और मैं 2 बजे से 6:30 बजे तक क्लास खत्म करूंगा। 2 बजे मेरी क्लास थी, जहाँ पे क्लास में मैंने पढ़ाया, ठीक है। फिर मैं 4 बजे, ये चली थी आपकी 3:30 बजे तक चली थी, फिर मैं 4 बजे फिर आ गया, ये भी मुझे लगता है 5:30 तक जाएगी, 6 तक भी आ सकती है, और फिर मैं 6 बजे दोबारा आ जाऊँगा, ठीक है। <laughs> तो मेहनत करो आप लोग भी। करेक्ट आंसर क्या है? A is the correct answer. बहुत सिंपल है। ये बोल रहा है कि history is not concern with change through the time. History उसी चीज से कंसर्न होती है, चेंज करना ही करना है, ठीक है। तो इसको हटाओ, सी को हटाओ, सी हटेगा फिर भी आंसर नहीं आएगा। History is not concern with human being, अरे ह्यूमन बीइंग से तो कंसर्न होती है, ये भी हटा दो, ये भी हटा दो, आगे आपका answer A is the correct answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगेन हिस्टोग्राफी से क्वेश्चन है। इतिहास हमें हमारी स्वयं की पहचान का बोध कराता है, इतिहास हमें अतीत को बेहतर ढंग से समझने में मदद करता है। बहुत अच्छे अच्छे स्टेटमेंट है। इतिहास अनेक अन्य विषयों के लिए बुनियादी पृष्ठभूमि नहीं प्रदान करता। अरे गड़बड़ हो गया। इतिहास हमें मनुष्य, सामाजिक संस्थाएं और मानव स्थितियों की प्रवृत्ति को समझाने में योग्य बनाता है, सही है। इतिहास का सार दिन पूर्वक अध्ययन हमें उनके महत्वपूर्ण कौशल सिखाता है। समझ गए ना क्वेश्चन, समझ गए? Correct answer is A B A B D E. अच्छा तीसरे में क्या दिक्कत हो गया? बैकग्राउंड नहीं प्रोवाइड करता है। अरे कैसे नहीं प्रोवाइड करता, करता तो है, ये करता है, ये भी करता है, ठीक है। नहीं प्रोवाइड करता, ये गलत हो गया। हमें समझ आता है पूरी सब चीज़ के बारे में, ठीक है। ये बिल्कुल ठीक है। और क्रिटिकल फैकल्टीज भी ऑपरेट करता है, ये भी बिल्कुल ठीक है। Okay, so correct answer A B D E. Next question की तरफ चलते हैं। रविन्द्रनाथ टैगोर के ऊपर क्वेश्चन है, लेकिन ये पूछा गया है कौन सा गलत है, कौन सा सही नहीं है। रविन्द्रनाथ टैगोर का जन्म कलकत्ता के अंदर हुआ था, किसको नहीं पता, सबको पता है। ओके, 1912 में उन्होंने जनगण मन कंपोज किया था। कब किया था जनगण मन, कब कंपोज किया? 1920 में टैगोर को नोबेल प्राइज मिला लिटरेचर के लिए। Then उसके बाद 1925 में टैगोर को नाइटहुड मिला। बताओ करेक्ट आंसर क्या, पढ़ो ध्यान से।
बताओ करेक्ट आंसर क्या है? सिंपल है ना क्वेश्चन, बहुत सिंपल है। Correct answer is B is the correct answer. Reason क्या है? रविन्द्रनाथ टैगोर, उनका कलकत्ता के अंदर ही जन्म हुआ था, लेकिन ये गलत है। 1911, 1913, 1915 में उनको नाइटेडशिप मिली थी, जो उन्होंने रिनाउंस भी कर दी थी जलियांवाला बाग होते ही। 1919 में उन्होंने रिनाउंस कर दिया था। और टैगोर ये तो बिल्कुल ठीक है। ओके, सो बी सी डी गलत हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, 60वां क्वेश्चन। इसके अंदर क्या दिक्कत है? बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़ो, बताओ क्या दिक्कत है। अरे इनकरेक्ट पूछा हुआ था आपको, मैंने बताया तो था। इसके अंदर क्या दिक्कत है जल्दी बताइए। Correct answer is, it is, इधर गया, हाँ, D is the correct answer. Reason क्या है कि देखो ये स्टेट रिऑर्गेनाइजेशन कमेटी 1956 के अंदर स्थापित की गई थी, ना कि 58। तो उस डी को हटा दो, डी को हटा दो, डी को हटा दो, फिर भी नहीं आंसर आ रहा। ओके, ए बी सी तो है ही कॉमन, ए बी सी तो कॉमन है। ई को देखो, ई क्या बोल रहा है, बिल्कुल सही है। Punjab was reconstituted Punjab, Haryana, Himachal Pradesh 1966 में ही हुआ था ये, बिल्कुल सही है। तो A B C D E correct answer, A B C E is the correct answer. Okay, हाँ, ये 1956 में हुआ था। नेक्स्ट है फिल्म बेस्ड क्वेश्चन, आसान है पर ये आसान है ना क्वेश्चन, ये करेक्ट आपको बताना, बाकी सब गलत है। इंडियन सिनेमेटोग्राफी करेक्ट कौन सा है? 61st correct answer, correct answer is B is the correct answer. और रीजन क्या है बी करेक्ट होने का? ये नील दर्पण जो है देशबंधु चट्टोपाध्याय ने लिखा था, दीन बंधु ने नहीं लिखा था, ठीक है। तो करेक्ट ये गलत हो गया आपका, डी, डी गलत, डी गलत, डी गलत। ओके, सो डी गलत हो गया, बाकी आपके सारे स्टेटमेंट ठीक है। ए बी सी ई ठीक है, ये ठीक है, ये ठीक है, ये ठीक है, ये आपका गलत हो जाता है। ओके, नील दर्पण वाला गलत है, है ना, दीन बंधु मित्रा बिल्कुल ठीक है। Next question, बड़ा मुश्किल क्वेश्चन है यार, <laughs> देख के लग रहा है कि बहुत मुश्किल है। हाँ मुश्किल है बिल्कुल। आरजी कॉलिंगवुड की मैं आपको बता देता हूँ कि इसके अंदर एग्जामिनर क्या ट्रिक प्ले किया है। इसके अंदर जो ट्रिक प्ले की गई है ना वो ये है कि जो बी स्टेटमेंट है उसमें कोट बदल दी। ये एक्चुअली ये नहीं बोल रहा कि present does not influence me, I influence the, ये पास्ट है। The past quote भी गलत देते हैं एग्जामिनर। बताओ कभी स्टूडेंट ये नहीं एक्सपेक्ट करता कि कोट भी गलत दी जाएगी, ये पास्ट है, ठीक है। The past does not influence me, I influence it. पता नहीं पास्ट को कैसे इन्फ्लुएंस कर देता है वही। ये बोलता है कि the past does not influence it, I influence the past. Historiography के बारे में बता रहा है, ये लिखता है ना तो ये उसके बारे में लिखता है, उसको तोड़ मोड़ के पेश करने की कोशिश करता है, इसके बारे में लिखा जा रहा है। So correct answer is B is the correct answer. B गलत है क्योंकि the past does not influence me, I influence it, ये गलत है, बाकी सारे ठीक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सही बताना है आपको। प्राइमरी सोर्स क्या है? प्राइमरी सोर्स के ऊपर क्वेश्चन है। Primary source is a piece of evidence written and created during the period under the investigation. Primary source records contemporaries who participated in it, witnessed or commented on the events one is studying. Primary source does not include newspaper. Primary source do not include newspaper. Secondary source is an account of the period in question written after the events have taken place. Distinction between primary and secondary records is always very clear. Correct answer किधर गया? Correct answer is D. Reason क्या है? पहले तो ये तीसरा जो बोल रहा है कि इसके अंदर न्यूज़पेपर नहीं आते, प्राइमरी सोर्स के अंदर ही आते हैं, ये गलत हो गया आपका। Then उसके बाद secondary source is an account of the period in question written after the events have taken place, हाँ ये बिल्कुल ठीक है। डी बिल्कुल ठीक है। सी गलत है क्योंकि ये प्राइमरी सोर्स के अंदर ही आता है। ए ठीक है, प्राइमरी सोर्स एविडेंस है जो इन्वेस्टिगेशन के अंदर होता है, प्राइमरी सोर्स कंटेम्प्रेरीज होते हैं वो लिखते हैं उसके बारे में। Is always clear, distinction ही तो क्लियर नहीं होती, इसी के बारे में तो लोग पता नहीं कर पाते। हाँ ऑलवेज क्लियर तो नहीं होती, इसके बारे में तो दिक्कत रहती है, हमेशा लोग फंसते रहते हैं कि प्राइमरी कौन सा सेकेंडरी कौन सा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सम्राट, विराट, भोजा, राजा, इनको मैच कर दो। मैच वाले क्वेश्चन है, मैच तो ईजी होते हैं। सम्राट कौन से पार्ट में था, विराट कौन से पार्ट में था, भोज कौन से में था, राजा कौन से में था। दोबारा से एक एक स्टेटमेंट समझाओ। <laughs> देखो प्राइमरी सोर्स क्या होता है, जो आप पढ़ते हो सबसे पहले जो सोर्स लिखे गए हैं उनको पढ़ते हो, वही तो प्राइमरी सोर्स होता है ना। जब आप पीएचडी करोगे, जब आप रिसर्च प्रपोजल बनाओगे अपना, तो प्राइमरी सोर्स क्या होता है, जो आप पढ़ते हो, ठीक है, सबसे पहले जो पढ़े जाते हैं। Piece of evidence written और क्रिएटेड ड्यूरिंग the period, जहां पे आप इन्वेस्टिगेट कर रहे हो, जिस काम पे पढ़ना चाहते हो उसके जो लिखे गए हैं उसी टाइम पर लिखे गए वही होते हैं प्राइमरी सोर्स।
उसी टाइम पीरियड है, कंटेम्प्रेरी जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं, जो इवेंट्स कर रहे हैं उस टाइम पीरियड में, वही होते हैं प्राइमरी सोर्स। न्यूज़पेपर होते हैं प्राइमरी सोर्स के अंदर, ये गलत हो गया आपका। सेकेंडरी सोर्स क्या होता है, जब बाद में जो हम लिख रहे हैं, सेकेंडरी सोर्स क्या होता है, जब बाद में हम लिख रहे हैं। ओके, ये बाद के हैं, बिल्कुल ठीक है। ये बोल रहा है कि इसके अंदर डिस्टिंक्शन नहीं होती है क्लियर, हाँ यहाँ नहीं होती है क्लियर, क्योंकि इसके अंदर लोग फंस जाते हैं, क्या ये प्राइमरी है क्या ये सेकेंडरी है, इसके अंदर ही फंस जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो करेक्ट आंसर क्या है? करेक्ट आंसर है इसका B is the correct answer. तो सम्राट कहाँ पे मिलता है? ईस्टर्न पार्ट के अंदर आपको मिलता है, विराट सदर्न पार्ट में मिलता है, भोजा आपका वेस्टर्न में, राजा मिडिल कंट्री के अंदर मिलता है। ये टर्म्स है। नैथल, मुलाई, पलाई, कुरंजी, मैच कर दो इसको। नैथल, मुलाई, पलाई, करंजी, मैच कर दो। एक तरीके के लैंड पूछे गए हैं, किस तरीके का जंगल है, लैंड है, सी शोर है, माउंटेन है। Correct answer is D is the correct answer. बहुत ही सिंपल। नेथल आपका सी शोर हो गया, मुलाई आपका फॉरेस्ट हो गया, पलाई आपका क्या हो गया, पलाई आपका dry land and Kuranji mountainous land. Bhavabhuti, Bhairavi, Rajshekhar, Ravikirti, ये भी अगेन सिंपल है, पहले भी आया हुआ है, राजशेखर तो बहुत बार आया हुआ है। ओके, सुनेहा प्लीज इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, I think आपको नहीं पता है, UGC net history by Ashwani को ज्वाइन कर लो आप टेलीग्राम चैनल को, यहाँ पे डिस्कशन ग्रुप भी है, वहाँ पे आप डिस्कस कर लेना। ठीक है, तो करेक्ट आंसर is इधर गया, हाँ D is the correct answer. So Bhavabhuti Yashovarman, then उसके बाद भैरवी शिवा विष्णु, then उसके बाद राजशेखर महिपाला, ये आपका पहले भी आया, रवि कीर्ति पुलकेशिनी, तो सिंपल था बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो कामरूप, भक्ति रत्नाकर, मार्कांदा पुराना, वृंदावन, इनको मैच करना है काम से, किसने लिखे हुए? हरिश्चंद्र, श्री चैतन्य, अभाऊमाला, शंकरा देवा। ओके, मैच कर दो जल्दी। चलो मैं संडे में डिस्कशन करते हैं इस चीज़ के ऊपर, आप जो पूछ रहे हो सवाल, संडे में टेलीग्राम के ऊपर लाइव चैट करते हैं, बताते हैं फिर आपको। ठीक है, correct answer is C is the correct answer. Bhavupala हो गया, ए का 3 हो गया, बी का 4, भक्ति रत्नाकर, शंकर देवा, then उसके बाद Markanda Purana, Harishchandra and Shri Chaitanya Vrindavana. Again books and authors, essays on Gita, religion and society, history of Dharmashastra, Hinduism and Buddhism, A K Kumaraswamy, Shri Aurobindo, S Radhakrishnan, PV।
संडे को किस चीज का एग्जाम है? इस संडे को कौन सा एग्जाम है? कोई पीएचडी एग्जामिनेशन है? करेक्ट आंसर is B. तो एसेज ऑन इंडिया किसके द्वारा लिखी गई है? श्री अरबिंदो के द्वारा। Then religion and society Radha Krishna हो गए, then story of धर्मशास्त्र ये हो गए, and Jainism, Buddhism A K Kumar Swami. Mughal Sikh conflict, Jat uprising, Mughal Rajput conflict, Satnami uprising, ये कब कब हुई थी? अगेन इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा जा सकता है दोबारा भी, ये मत सोचेगा कि नहीं पूछा जाएगा, क्वेश्चन अगेन पूछा जाएगा इसके ऊपर। Correct answer is it is A is the correct answer. तो आपका मुगल सिख कॉन्फ्लिक्ट कब हो गया? 1679। ओके, एक मिनट, 1675, ठीक है। श्री गुरु तेग बहादुर की डेथ के साथ, उनके एग्जीक्यूशन के बाद जाट अपराइजिंग 1669, उसके बाद ही आपका सतनामी हो गया 72 में, एंड राजपूत कॉन्फ्लिक्ट 1679 में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कौन सा पीएचडी एंट्रेंस है इस बार संडे में? Appointment of Balaji Bajirao as Peshwa, Dupleix French governor थे पौंडीचेरी के, ला उर्दवानी फ्रेंच गवर्नर थे मॉरिशस के, कैप्चर कब किया मद्रास, एक्सलो चैपल की संधि कब हुई थी? आरपीएससी की डेट आ गई है? नहीं, आरपीएससी असिस्टेंट प्रोफेसर की कहाँ डेट आई है? अभी नहीं आई है डेट। तो correct answer is A is the correct answer. Assistant professor की डेट आई है तो आप बताओ मुझे, एक उनका अपना एग्जामिनेशन होता है वो एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट के लिए होता है। Correct answer A. तो बालाजी बाजीराव को पेशवा का अपॉइंट किया गया था 1740 के अंदर। डुप्लेक्स को फ्रेंच गवर्नर कब बनाया गया था? पौंडीचेरी का 1742 में। फ्रेंच गवर्नर जो थे लाबुर्दवानी, मॉरिशस कैप्चर उन्होंने कब किया था? मॉरिशस कैप्चर थे, कैप्चर कब किया था उन्होंने मद्रास? उन्होंने किया था 1746 में। हाँ, then 48 में ऑक्सफोर्ड चैपल की संधि। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, society of trade form, John Cartier succeeded Were Salt, Diwani and Faujdari Adalat, Nand Kumar executed, कब हुआ था ये सब? तो correct answer is it is A fourth is D is the correct answer. Society of trade कब आया था? 1765 के अंदर आया था। वर्सॉल्ट कब सक्सीड किए थे? 1769 में। दीवानी फौजदारी अदालत कब आई थी? 1772 में, एंड नंद कुमार 1775। ओके, ठीक है, चार, सॉरी, हाँ ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किताब है, ऑथर दिए हुए हैं, history of freedom movement in India volume 1, rise and fall of Christian power in India के बाद Gokhale, the Indian moderates and the Raj, Young India, simple है ये तो बहुत सिंपल है। तो correct answer is it is A is the correct answer. तो आपका freedom movement in India volume 1 RC Majumdar, then उसके बाद rise and fall of the Christian power in India, ये PD Basu, then Gokhale, ये इसके बारे में लिखा BR Nanda and Lala Lajpat Rai, Young India. Ring fence policy, उसके बाद की policy of subordinate union, policy of subordinate isolation, policy of equal federation कब आया था ये? सभी के सभी स्टूडेंट्स ऐप के ऊपर आ जाना, ऐप के ऊपर हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करेंगे ब्रिटिश एम्पायर के। Correct answer is C is the correct answer. तो यहाँ पे पॉलिसी ऑफ रिंग फेंस सबसे पहले आई थी, वो आई थी आपके 1765 से 1813। फिर उसके बाद आता है पॉलिसी सबऑर्डिनेट आइसोलेशन, तीसरे नंबर पे आई थी, यूनियन आई थी सेकंड नंबर पे, तो 1813 57, और आखिरी में आपकी फेडरेशन। क्रोनोलॉजिकली अरेंज करना है कनिष्का, अच्छा नो क्रोनोलॉजिकली नहीं, आपको ये बताना है कब कौन सा सही है। कनिष्का 78 CE है, तो ये तो वैसे ही गलत है, हो गया देखो एक से ही हो गया आपका, एक से ही हो गया। करेक्ट आंसर is हो गया 78 CE है, हो गया, एक को हटा दो बस, ए करेक्ट आंसर आपका बी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अब इनको क्रोनोलॉजिकल अरेंज कीजिए, क्रोनोलॉजिकल वाले क्वेश्चन आ गए सारे। ओके, ये तो अंडरस्टैंडिंग बेस्ड क्वेश्चन था, टेम्पल्स तो बहुत लेट आए थे गुप्ता के टाइम पीरियड पे, अंडरस्टैंडिंग बेस्ड क्वेश्चन था। बताओ करेक्ट आंसर क्या है? Correct answer is B is the correct answer. तो ये क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर है, आप देख सकते हो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर ये है। लेटर वैदिक ट्रेडिशन सबसे पहले हो जाता है, उसके बाद उपनिषद्स हो गया, फर्स्ट स्तूपा होगा, महायाना बुद्धिज्म हो गया, अर्लीस्ट टेम्पल हो गया सबसे आखिरी में। ये आपका ऑर्डर है। सबसे पहले लेटर वैदिक ट्रेडिशन आ जाता है, अर्ली उपनिषद्स आ जाता है, first stupa, Mahayana Buddhism, temples. Okay, next question की तरफ चलते हैं, इनको भी क्रोनोलॉजिकली अरेंज कर दो। अशोका का राइन चंद्रगुप्त गद्दी के ऊपर कब बैठे थे, अलेक्जेंडर ने कब इन्वेड किया था, मौर्यन एम्पायर कब एंड हुआ था? जल्दी बताओ करेक्ट आंसर क्या है इसका। Correct answer is it is A is the correct answer. तो ये है chronological order. Magadha empire consolidate होता है, फिर इन्वेजन होता है अलेक्जेंडर का, ठीक है, accession of Chandragupta Maurya 322, reign of Ashoka 273 से 236, end of Mauryan empire 2nd century BC। तो ये करेक्ट क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर है। नेक्स्ट का करेक्ट क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर बताओ। मैकेंजी स्क्रिप्ट, अशोकन इंस्क्रिप्शन कब डिसाइफर की गई थी जेम्स प्रिंसेप के द्वारा, अलेक्जेंडर कनिंघम ने कब पब्लिश किया था इंस्क्रिप्शन, अशोकन इंस्क्रिप्शन को, और उसके बाद first issue of Epigraphic Carnatica, journal of South Indian inscription, first issue of Epigraphica Indica. तो करेक्ट आंसर Yes, C is the correct answer. तो ये है करेक्ट ऑर्डर, देख सकते हैं आप। ओके, तो कॉलिन मैकेंजी की रिपोर्ट हो गई। कॉलिन मैकेंजी उन्होंने इंडिया में कब वर्क किया था? लेट 18th century से अर्ली 19th century में काम किया था। जीएम प्रिंसिप ने डिसाइफर की थी ब्राह्मी को 1838 में, अलेक्जेंडर कनिंघम 1877, एपिग्राफिका कर्नाटका 1883 एंड आखिरी में आपका 1892 एपिग्राफिका इंडिका। तो ये करेक्ट क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर है। Okay, next question, pick the in right chronological order. तो ये ट्रैवलर्स हैं, इनको क्रोनोलॉजिकली अरेंज करना है। मार्को पोलो सबसे पहले ही हो गए, लेकिन चारों तरफ मार्को पोलो ही दिया हुआ है। अब आपको सबसे आखिरी में चूज करना है। क्या वो पीटर मुंडी हैं, क्या वो फ्रांसिस बर्नियर हैं, क्या वो बारबोजा है, कौन है? क्रोनोलॉजिकली अरेंज करो। तो correct answer is it is D is the correct answer. तो ये ऑर्डर है, सबसे पहले Marco Polo, then Nikitin, Russian Nikitin, Barbosa, Peter Mundy and Bernier. तो ये करेक्ट क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर है। बर्नियर सबसे आखिरी में हो गए, बिल्कुल शाहजहां औरंगजेब के टाइम पर बर्नियर पहुंचे थे। ओके, तो करेक्ट क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर ये हो जाता है। Again correct chronological order, Deval Rani Khizr Khani, Kiran Sadai, Tughlaqnama, Miftahul Futuh, Nuh Sifar. Simple है, सी सबसे आखिरी में होना चाहिए, तुगलकनामा जीएसटी, तुगलकनामा जीएसटी सबसे आखिरी में होना चाहिए, लेकिन वो तीन जगह दिया हुआ है। अब इसमें से भी एलिमिनेट करो, उसके बाद कौन सा आएगा, क्या वो नू सिफर है, क्या है? तो करेक्ट आंसर सी, नू सिफर उसके पहले हो गया, ठीक है। Then उसके पहले फिर सबसे पहले कौन सा हो गया यहाँ पे, किराना सदय। तो ये करेक्ट क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर है, आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है। तो सबसे पहले आपका दिवल रानी खिजर खानी, देवल रानी खिजर खानी किताब है, अलाउद्दीन के टाइम पर लिखी गई, अमीर खुसरो इसी में लिखते हैं, if I praise India I should not be considered bias, ठीक है। फिर किरान सदा हो गया 1289 के अंदर, तुगलक नामा सबसे आखिरी में हो जाता है। तुगलक किरान सदा 1289 के अंदर कंपोज किया गया था, पहली मसनवी थी खुसरो की है। ओके, इसमें सुल्तान कैकुबाद और बुगरो खान की मीटिंग के बीच में बताया है, कॉन्फ्लिक्ट के बारे में बताया। Then उसके बाद हम बोलते हैं मिफ्ताहुल फुतह के अंदर 1292 मिफ्ताहुल फुतह है, जिसमें मलिक चज्जू के रिबेलियन के बारे में बताया हुआ है, उनके विद्रोह के बारे में और जलालुद्दीन खिलजी के बारे में इंफॉर्मेशन दी हुई है। नू सिफर 1318 और सबसे आखिरी में आपका तुगलकनामा है। ओके, नू सिफर में बताया हुआ है खुसरो ने किसके बारे में, इंडिया क्लाइमेट के बारे में, फ्लावर के बारे में, मुबारक खिलजी के रूल के बारे में मेंशन किया हुआ है। Okay, next question chronologically arrange कर दो। मान सिंह जय सिंह की मीटिंग जय सिंह से, जय सिंह की मीटिंग शिवाजी से, राजा भारमल अकबर से कब मिले थे। Then उसके बाद चौथा जय सिंह कचवाहा ने कब गद्दी के ऊपर बैठे थे, मान सिंह ने कब कंपनी किया था यूसुफ जई क्लैन को। Correct answer is it is C is the correct answer. तो ये ऑर्डर है, पहले मीटिंग राजा भारमल के साथ अकबर की 1562, मान सिंह ने यूसुफ जई के खिलाफ 1585 में कैंपेन किया था। तीसरा 1594 में मान सिंह ने कॉन्क्वेस्ट किया था बिहार का, 1621 में जय सिंह गद्दी के ऊपर हुए कचवास, और मीटिंग की तो शिवाजी 1665 में। क्रोनोलॉजिकली अरेंज कर दो। बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन कब स्थापित की गई थी, इंडियन सोशल कॉन्फ्रेंस बॉम्बे के अंदर कब स्थापित की गई थी, महाजन सभा कब स्थापित की गई थी, इल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी कब हुई थी।
तो correct answer is D is the correct answer. तो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर क्या है? ये है 1883 के अंदर कलकत्ता नेशनल कॉन्फ्रेंस पहला सेशन हुआ था 1883 के शुरू में, और इल्बर्ट बिल ही भी 1883 में हो गया था। ओके, कंट्रोवर्सी थी क्योंकि ये बाद में हुआ था, इल्बर्ट बिल पहले हो गया था, एग्जामिनर भी ऐसे ही था, ठीक है। दोनों 1883 के अंदर हुए थे, पर ये बिल्कुल दिसंबर में हुआ था, पता नहीं उन्होंने इल्बर्ट बिल सेकंड क्यों माना, ठीक है। Mahajan Sabha 1884, 1885 Bombay presidency, 1887 Indian national conference स्थापित की गई थी बॉम्बे के अंदर। Again chronological order, chronologically arrange कर दीजिए, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर। सुप्रीम कोर्ट स्थापित की गई, हाउस ऑफ कॉमन का रेजोल्यूशन वॉरेन हेस्टिंग के खिलाफ, सन्यासी फकीर विद्रोह, क्लाइव वेयरसॉल्ट को सक्सीड करता है। करेक्ट आंसर है इसका डी, क्योंकि सबसे पहले आया था क्लाइव वेयरसॉल्ट को सक्सीड करता है 1767 के अंदर, ठीक है। Then उसके बाद आपका आता है बंगाल फेमिन 1770 में। Then उसके बाद आपका आता है सन्यासी रिबेलियन 1770 में हुआ था, ठीक है, 1772 इसके करीब हुआ था ये। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट स्थापित की गई थी 1772 एक्ट के तहत 1774 में, ठीक है, 1773 74 में, और लास्ट में 1782 में रेजोल्यूशन पारित किया गया था वॉरेन हेस्टिंग। तो ये करेक्ट क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर है। अरेंज कर दो फिर कैबिनेट 83rd 83rd, एक मिनट, 82, हाँ 83rd। Correct answer is it is B is the correct answer. तो ये ऑर्डर आप देख सकते हो, क्रिप्स प्रपोजल कब आया था? 1942 में आया था। उसके बाद वेवल प्लान आया था 1945 में, cabinet mission 1946, Attlee announcement 1947, Mountbatten plan 1947। Okay, next question, Raja Ram Mohan Roy जो है प्रिसेप्ट ऑफ जीसस लिखते हैं, क्रिश्चियनिटी को रिजेक्ट करते हैं वो। ओके, असर्शन रीजन है बिल्कुल। तो उन्होंने क्रिश्चियनिटी को रिजेक्ट किया हुआ है, उसमें डायविनिटी जीसस क्राइस्ट के उसको क्वेश्चन किया हुआ है, इसी के अंदर क्वेश्चन किया हुआ है। तो करेक्ट आंसर आपका है A. A is the correct answer, क्योंकि इसी के अंदर क्वेश्चन किया हुआ है। दोनों चीज एक ही बार एक ही चीज के बारे में बात कर रहे हैं। शेख अहमद सरहिंदी बोलते हैं कि लोग का इंटरेस्ट कम हो रहा है धर्म के प्रति, इस्लाम के प्रति इंटरेस्ट कम हो रहा है, और कारण के अंदर वो क्या बोलते हैं कि टाइम गैप काफी हो गया है, प्रोफेटिक पीरियड बहुत पहले था, उसके बाद भक्ति मूवमेंट से लोग इन्फ्लुएंस होते हैं, उनका इंटरेस्ट कम होने लगता है। तो क्या वो एक ही चीज के बारे में बात कर रहे हैं? हाँ जी, वो एक ही चीज के बारे में बात कर रहे हैं, बिल्कुल ठीक है। करेक्ट आंसर आपका है ए, एक ही चीज के बारे में बात की जा रही है यहाँ पे। ओके, तो correct answer A is the correct answer. Next, Malik Kafur South India जाते हैं और वो इस्लामिक पॉलिटिक्स को वहां पे इंट्रोड्यूस कर देते हैं। फिर दूसरे स्टेटमेंट में बोल रहा है कि सूफिज्म भी वहां पे जाते हैं और उसी वजह से लोग वहां पे कन्वर्ट कर रहे हैं। तो क्या वो एक ही चीज के बारे में बात कर रहा है? हाँ, क्या वो एक ही चीज के बारे में बात कर रहा है? बताओ जल्दी।
नहीं कर रहा है बिल्कुल भी एक ही चीज के बारे में बात, वो दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल अलग अलग हैं। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाता है? करेक्ट आंसर होगा आपका बी। दोनों ठीक है लेकिन वो एक्सप्लेन नहीं कर रहा है, उसको कनेक्ट भी नहीं कर रहा है, अलग अलग स्टेटमेंट के बारे में बात की जा रही है। 87th, Akbar ने मजहर स्थापित किया 1579 में, और सेकंड बोल रहा है कि अकबर के मैट्रिमोनियल अलायंस होते राजपूत के साथ, उन्होंने उसको इन्फ्लुएंस किया था। दोनों के दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत ही नहीं है। मजहर 1579 और मैट्रिमोनियल अलायंस राजपूत के उनके साथ स्थापित हुए थे, correct answer A. Mahabharata Bhimsen Pravara mentions the invasion of Huna. Skanda Gupta Junagadh inscription mention about Huna invasion during Gupta period. क्या ये दोनों स्टेटमेंट सही है? बताओ जल्दी, क्या ये दोनों स्टेटमेंट सही है? हाँ बिल्कुल, पहला गलत है, ठीक है, उसमें मेंशन नहीं किया हुआ है, भीष्म पुराना मेंशन में नहीं, इन्वेजन के बारे में नहीं मेंशन किया हुआ है, तो ये गलत है, ठीक है। ये चौथा स्टेटमेंट सही हो जाता है, पहले वाले में भीष्म पुराण के अंदर मेंशन नहीं किया गया इन्वेजन ऑफ हुनास। ओके, अब आ गया आपका पैराग्राफ। पैराग्राफ आप इसको पढ़ लेना, पैराग्राफ को भी, पैराग्राफ के ऊपर ही बेस्ड क्वेश्चन है, पूरा का पूरा पैराग्राफ के ऊपर ही बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक है। पहले जो 5 क्वेश्चन थे वो पैराग्राफ के ऊपर ही थे, पैराग्राफ से बाहर से नहीं पूछे हुए थे, लेकिन आपको समझना पड़ेगा पैराग्राफ, इसमें काफी टाइम आपका चला जाएगा, क्योंकि ये जो पैराग्राफ था बहुत ही डीप पैराग्राफ था। ओके, ये डीप था बिल्कुल, ठीक है, ऐसे कि आपको एक लाइन के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है। तो मैं टेलीग्राम चैनल के अंदर भेज दे रहा हूँ, तो प्लीज आपको इसको पढ़ लीजिएगा। आखिरी क्वेश्चन यहाँ से इसके आंसर्स आप देख लीजिएगा। तो the author believe that beholding of the divine can be manifested in all except one form. तो किसमें बोला हुआ है? प्योर सेल्फ में, ठीक है। तो C is the correct answer. Then उसके बाद potency of the God is highlighted for his capability to, ईश्वर की शक्ति निम्नलिखित में से उसके किस साम्राज्य से प्रदर्शित होती है? मैनिफेस्टेशन से। पैराग्राफ के अंदर मेंशन है, पैराग्राफ के अंदर मेंशन है, ठीक है। Paragraph indulge in the debate concerning, इस गद्यांश में निम्नलिखित में से किस विवाद को उठाया गया है? Idea of God, vision of God in Hinduism, Islamic rejection towards the vision of God, ये condemnation of the Mu'tazilis and Shias. सब पैराग्राफ के अंदर मेंशन है। ये इकलौता पैराग्राफ था जो पूरा आपका <laughs> क्वेश्चन जो थे पैराग्राफ से आए हुए थे। Islamic rejection towards the vision of God. चौथा, beholding of the divine is refuted by which of the following. किसने इस चीज को रिफ्यूट किया हुआ है? तो किसने किया हुआ है? नकारा है, ये नकारा हुआ है शियाज ने। ठीक है। Author favours the idea that, लेखक निम्नलिखित में से किस विचार के पक्षदार हैं? किसके पक्षदार है? अगेन पूरा का पूरा पैराग्राफ में मेंशन है, वो पक्षदार है God can be beheld both in this world and the next world. यहाँ भी है बाहर भी है। अब ये वाला पैराग्राफ क्या है? <laughs> अब ये उससे नहीं था, ये पैराग्राफ से क्वेश्चन नहीं है। ये वाला पैराग्राफ स्वामी विवेकानंद के ऊपर बेस्ड है, लेकिन कोई भी क्वेश्चन पैराग्राफ से नहीं है, सब बाहर से है। पिछले वाले सारे पैराग्राफ से क्वेश्चन थे। The said statement were delivered on the occasion of, कब ये स्टेटमेंट बोला गया था? जब हो चुके थे कितने साल अमेरिका की डिस्कवरी को?
कितने साल हो चुके थे? ये हो चुके थे 400 साल, ठीक है, 400 साल की एनिवर्सरी थी तब डिस्कवर किया था। किसकी पार्ट है? The mentioned statement was part of Swami Vivekananda का स्टेटमेंट है, paper on Hinduism. Okay, third statement किसने साइट किया हुआ, इसमें कंट्रोवर्सी थी एग्जामिनर ने, मैं आपको एनटीए के अकॉर्डिंग बता देता हूँ, उन्होंने आरसी मजुमदार बोला हुआ था, लेकिन ये डीडी कोशाम्बी का था। Okay, who made this statement, तो किसका स्टेटमेंट है ये? स्वामी विवेकानंद का स्टेटमेंट है ये, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन, किसकी प्रोसीडिंग्स के अंदर पब्लिश किया गया था? अगेन एनटीए ने गलत आंसर दिया था, इसमें एनटीए ने गलत दिया था, बहुत क्वेश्चन के आंसर गलत देते हैं वो। ओके, तो उन्होंने दिया हुआ था शिकागो, पर ये ट्रिब्यून के अंदर, न्यूयॉर्क के अंदर मेंशन था, न्यूयॉर्क टाइम्स के अंदर ही मेंशन था। ओके, तो that's it, आपके 100 क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं। टेलीग्राम चैनल के अंदर मैं शेयर कर दूंगा ये, एक तो मैं इसमें भी शेयर कर दूंगा अश्वनी टेक्स्ट बुक में, फिर दूसरा UGC NET history by Ashwani, मैं उसमें भी शेयर कर दूंगा, ठीक है। 6 बजे मिलते हैं, <laughs> आधे घंटे का मैं आप लोगों को गैप दे रहा हूँ, आधे घंटे का गैप दे रहा हूँ, वहाँ पे हम आराम आराम से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे ब्रिटिश एम्पायर के, ठीक है। Thank you very much, कल मिलते हैं 4 बजे। सैटरडे में मिलेंगे, सैटरडे में हम 12 बजे मिलेंगे, सैटरडे में हम 12 बजे मिलेंगे, 12 बजे हम ब्रिटिश एम्पायर का क्वेश्चन करेंगे, नेशनल मूवमेंट क्वेश्चन करेंगे 2013 से 2023 तक के। तो सैटरडे भी आपका मेगा सैटरडे होने वाला है, ठीक है। Thank you very much, good bye, take care and मिलते हैं। पीडीएफ आपके टेलीग्राम चैनल में, ठीक है, मिलते हैं 6 बजे। Thank you very much.